Hello student, welcome to C L C YouTube channel. Myself R C Deviwal, team chemistry. तो यहाँ हम बात कर रहे हैं, जैसा आपको पहले से ही पता है कि JEE Main के पेपर के हम सॉल्यूशन आपको दे रहे हैं। ऑर्गेनिक सीरीज के कुछ पार्टों का सॉल्यूशन मैं करवा रहा हूं। लास्ट टॉपिक में हमने कार्बोनिल कंपाउंड से रिलेटेड जितने क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस के JEE Main के एग्जाम में आए थे वो हमने डिस्कस किए थे। आज जिस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे उस टॉपिक का नाम है carboxylic acid, its derivative and N containing compound. ये दोनों ही कंपाउंड, ये दोनों ही टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एन सी ई आर टी में है और यहां से भी बल्क में क्वेश्चन आए हैं, इसलिए ध्यान से सुनिएगा और कंसेप्ट को समझिएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। The major product obtained in the following reaction is. एक कंपाउंड दिया हुआ है और इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट पूछा है। रिएक्शन करवाई है एसिटिक एनहाइड्राइड से इन प्रेजेंस ऑफ पिरिडीन और वन इक्विवेलेंट दिया है। रिएक्शन करवानी है रूम टेम्परेचर पे। The simple सा कंसेप्ट है रिएक्शन का। सिंपल सा कंसेप्ट क्या है कि हमें पता है कि जो एसिटिक एनहाइड्राइड है C H three C O और ये C O C H three, अब इस पे अटैक करेगा। रिएक्शन पिरिडीन की प्रेजेंस में होती है जिससे इक्विलिब्रियम आगे की तरफ शिफ्ट हो, तो या तो ऑक्सीजन का लोन पेयर इस पे अटैक करे या नाइट्रोजन का लोन पेयर इस पे अटैक करे। दोनों ही कैपेबल है अटैक करने के लिए, दोनों ही बिहेव करेंगे न्यूक्लियोफाइल के लिए, बट बेटर न्यूक्लियोफाइल कौन है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन है, जिसका साइज बड़ा है वो बेटर न्यूक्लियोफाइल है। मतलब एक मैं डायरेक्ट बोलता हूं कि पोलर सॉल्वेंट पे रिएक्शन हो रही है तो जो बेटर है वो, जो बल्कि है वो बेटर है, जो बड़ा है वो बेटर है। मतलब आप वैसे भी देख सकते हैं कि ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में ये वाला क्या है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल, ये वाला आपका स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है। तो अटैक कहां से होगा, नाइट्रोजन से। नाइट्रोजन से अटैक होगा तो नाइट्रोजन के लोन पर अटैक करेंगे, ये यहां से यहां जाएगा, वापस घूमेगा और इसको क्या कर देगा, बाहर कर देगा। रिएक्शन का नाम हो गया एसाइलेशन। रिएक्शन का नाम हो गया एसाइलेशन। अटैक कहां से हुआ, नाइट्रोजन से। और प्रोडक्ट क्या बना, प्रोडक्ट आपके पास बन गया, ये एजिट रह गया, ये O H, ठीक है, और ये ग्रुप रह गया, और यहां से N H और ये C O C H three. H की जगह एसाइलेशन हुआ है। ऐसा प्रोडक्ट अगर हम चेक करें तो ऐसा ऑप्शन हमें दिया हुआ है फर्स्ट में, तो आंसर जो जाएगा क्वेश्चन का वो जाएगा फर्स्ट। तो ये था फर्स्ट क्वेश्चन, सिंपल सा था एसाइलेशन रिएक्शन का। बस इसमें मेनली यही देखना था कि अटैक कहां से करवाना है, ऑक्सीजन से करवाना है या नाइट्रोजन से करवाना है। दोनों पॉसिबिलिटी है, बट रूम टेम्परेचर और वन इक्विवेलेंट दिया हुआ है, और दोनों अगर टू इक्विवेलेंट देता तो रिएक्शन इधर भी हो जाती इधर भी हो जाती। वन इक्विवेलेंट में जो बेटर न्यूक्लियोफाइल है वो अटैक करेगा। नाइट्रोजन लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो न्यूक्लियोफिलिसिटी डिक्रीज होती है, left to right nucleophilicity decrease होती है, इसलिए डिक्रीज हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा मतलब एनसीईआरटी बेस्ड नहीं है, थोड़ा सा लेवल इसका ऊपर है। The major product of the following reaction is, आपको रिएक्शंस दी हुई है और इसकी प्रेजेंस में आपको मेजर प्रोडक्ट बताना है। रिएक्शन करवाइए किसकी प्रेजेंस में, A L C L three और क्या दिया हुआ है, हीट दिया हुआ है। यहां पे एक रिएक्शन है कि फिनोल दिया हुआ है और फिनोल और A L C L three और इधर दिया हुआ है एस्टर, साइक्लिक एस्टर, इसको हम बोल सकते हैं ब्यूटाइल लैक्टोन। पहले तो इस, इस कंपाउंड का अगर हम नाम देखें तो इसका नाम है ब्यूटाइल लैक्टोन, इस कंपाउंड का नाम है। तो रिएक्शन क्या होगी वो देखें अपन। तो रिएक्शन को अगर हम समझें तो एक खाली पेज ले लेते हैं पहले। आपको दिया हुआ है यहां पे फिनोल और ऑर्थो पोर्शन पे लगा हुआ है सी एच थ्री, तो इस कंपाउंड का नाम हो गया ऑर्थोक्रिसोल, ये कॉमन नेम हो गया इस कंपाउंड का। इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाई ब्यूटाइल लैक्टोन से, जो आपको दिया हुआ है ये वाला। समझना देखो रिएक्शन को, डायरेक्ट आंसर निकालने के तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, कंसेप्ट को समझो। और कौन सी रिएक्शन यहां जाएगी, फ्रिस रीअरेंजमेंट। ये ऑक्सीजन के लोन पर पहले अटैक करेंगे, ये यहां से यहां, ये वापस घुमा और ये यहां से यहां। पहले एस्टर पे अटैक होगा और जो पहला प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बनेगा, फिनाइल एस्टर ओ, ये C O C H two C H two C H two, three time C H two है, C H two C H two C H two O H, ये है फिनाइल एस्टर, नाम इसका जो भी है आप लिख लोगे, फिनाइल एस्टर। और phenyl ester in presence of A L C L three, A L C L three की प्रेजेंस में। तो पहले देखो यहां भी लोन पेयर है, यहां भी लोन पेयर है, और ये क्या है, लेविस एसिड है। और यहां जो रिएक्शन होगी ना, उस रिएक्शन का नाम है फ्रिस रीअरेंजमेंट। उस रिएक्शन का क्या नाम है, फ्रिस रीअरेंजमेंट उस रिएक्शन का नाम है। ये नेम रिएक्शन है, आप जाके देखोगे अपने नोट्सों में तो फ्रिस रीअरेंजमेंट आपको मिल जाएगी वहां पे। तो यहां से क्या करेंगे, लोन पेयर ये भी डोनेट कर सकता है, ये भी डोनेट कर सकता है, बट ये स्ट्रॉन्ग बेस है यहां से, क्योंकि इसके लोन पेयर डीलोकलाइज हो रहे हैं। तो वहां से लोन पेयर पहले अटैक करेगा और ये लोन पेयर किसको डोनेट कर देगा, A L C L three को क्या कर देगा, ये लोन पेयर डोनेट कर देगा। तो पहला जो कंपाउंड बनेगा ना वो ये बनेगा पी एच ओ और ये C double bond O negative charge आ गया और इस पे सॉरी पॉजिटिव आ गया और इस पे क्या आ गया A L C L three negative और बाकी रह गया C H two C H two C H two O H, ये वाला बन गया। ऑक्सीजन पे पॉजिटिव आया, एल्यूमिनियम पे नेगेटिव आया, क्योंकि ऑक्सीजन ने डोनेट किया और एल्यूमिनियम ने लोन पेयर एक्सेप्ट किया है। यहां से रीअरेंजमेंट होता है इसमें, इस कंपाउंड में यहां से रीअरेंजमेंट होता है। और रीअरेंजमेंट कैसे होगा, ये जो A L C L three है, ठीक है, यहां से क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर से इधर हो जाएंगे, ठीक है, या फिर इसको मैं थोड़ा सा और बेटर वे से रिप्रेजेंट कर देता हूं क्योंकि जगह नहीं मिल रही अपन को। यहां से होगा फ्रिस रीअरेंजमेंट, ठीक है। A L C L three जो है वो क्या है, लेविस एसिड। ये लोन पेयर इसको क्या कर देगा, डोनेट कर देगा। जैसे ये इसको लोन पे डोनेट करेगा, ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आएगा, ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और बन जाएगा आपके पास ये वाला O, ठीक है, ये C double bond O positive, A L C L three negative, और इधर आ गया आपके पास C H two C H two C H two और ये O H। Clear यहां तक? ये एसिड बेस रिएक्शन हुई। अब यहां से आगे रीअरेंजमेंट होगा, यहां से आगे रीअरेंजमेंट होगा। रीअरेंजमेंट कैसे होगा उसको समझें। ये जो फिनोलिक एस्टर के जो ये ऑक्सीजन के लोन पेयर हैं, ठीक है, ये इसके साथ जुड़ जाएंगे और ये इधर से इधर हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही जुड़ेंगे और तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा, तो उधर आपके पास बन गया C double bond O और ये पॉजिटिव, और इधर आपके पास आ गया सी एच टू का होल थ्राइज और ये O H, और इधर इस ऑक्सीजन से कौन जुड़ गया है, A L C L three जुड़ गया है, ठीक है। ये वाले इलेक्ट्रॉन इधर से इधर चले गए और ये वाले ऑक्सीजन वाला जो लोन पेयर है वो किससे जुड़ गया, A L C L three से जुड़ गया। तो एक तो ये बन गया, ये क्या बन गया, इलेक्ट्रोफाइल। क्या बन गया, इलेक्ट्रोफाइल। साइड में आपके पास क्या बन गया, ये वाली रिंग बन गई O A L C L three negative, अब इस पे आ गया, और इधर ये सी एच थ्री, और ये इलेक्ट्रोफाइल एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन इसकी पैरा पोर्शन पे क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। यहां से कौन सी स्टेप करवाई मैंने, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, उसकी पैरा पोर्शन पे क्या कर गया, ये अटैक कर गया। यहां से H plus निकलेगा, ये अटैक करेगा, H plus वहां सप्लाई हो जाएगा, तो यहां तक रिएक्शन आ जाएगी, ये वहां O H हो जाएगा यहां से जो H plus निकलेगा, इधर सी एच थ्री और इधर आपके पास बन गया C double bond O C H two C H two C H two O H। तो यहां तक की रिएक्शन हो गई पहले। ये है फ्रिस रीअरेंजमेंट, नेम रिएक्शन है, स्पेशल वे से रिएक्शन होती है। यहां तक आ गए। अब आप डायरेक्ट करवाओ ना तो डायरेक्ट करवा दो, डायरेक्ट भी करवाते हैं लोग कि यहां से तोड़ दिया, ये इलेक्ट्रोफाइल बनाया और इस पर अटैक कर दिया, बट ऐसी कोई रिएक्शन पॉसिबल है नहीं। ये डायरेक्ट करने का वे हो सकता है बट ये गलत वे है। तो ये वाला आपके पास बन चुका है। अब आगे रिएक्शन और क्या होगी वो देखें। अब यहां तक जो प्रोडक्ट बना, ये OH और ये सी एच थ्री, ये C double bond O, C H two, C H two, ये सी एच टू और ये OH। अब जो A L C L three आएगा, आपको हीट दी हुई है A L C L three की प्रेजेंस में, तो ये OH बाहर निकलेगा और इस सी एच थ्री की पैरा पोर्शन पे ये इलेक्ट्रोफाइल क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। ठीक है, तो finally A L C L three ने OH को बाहर कर दिया। फाइनली जो प्रोडक्ट बना वो ये वाला बन गया O H C H three C double bond O, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी एच टू, तीन सी एच टू है और ये यहां से जुड़ गया। ऐसा ऑप्शन आपको चेक करना है। ऐसा ऑप्शन अगर आप चेक करोगे, ठीक है, सी एच थ्री लगाना चाहिए, सी एच थ्री की देखो OH की पैरा पोर्शन पे सी ओ होना चाहिए। ऑप्शन चेक करते हैं, OH की पैरा पोर्शन पे सी ओ अगर बात करें तो यहां पे ये रहा, तो फोर्थ is correct answer. मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर आने वाला है वो आएगा फोर्थ। थोड़ा सा अलग वे का रिएक्शन था, टाइमिंग टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन था, हो सकता है नॉर्मल बच्चा इसको अटेंड नहीं कर पाए, बट एक दो क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिन पे आ, मतलब बहुत ही ब्रिलियंट बच्चा उनको अप्रोच कर पाता है। मतलब तो अगर बात करें तो एक्चुअली में तो ये JEE मेन के सिलेबस से बाहर का कंसेप्ट था, बट एन टी ए ने डाला इसलिए मैंने सॉल्यूशन करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। Which dicarboxylic acid in presence of dehydrating agent? Dehydrating agent का मतलब क्या होता है बेटा? डिहाइड्रेटिंग एजेंट का मतलब होता है एच टू ओ जो बाहर करता हो, एच टू जिसमें बाहर होता हो, is least reactive to give an anhydride. तो देखो यहां से एच टू बाहर हुआ, एनहाइड्राइड बन गया, एनहाइड्राइड बना तो ये बना C double bond O और ये C double bond O, मतलब एक नई रिंग बनी, one two three four five, five member ring नई बनी है। इसमें भी एच टू ओ यहां से बाहर हो, तो यहां से बन जाएगा C double bond O, ये ऑक्सीजन, ये C double bond O, ये सी एच टू और ये सी एच टू। तो ये भी कितने मेंबर रिंग बनी, फाइव मेंबर रिंग बन गई। इसमें बाहर होगा, यहां से भी एच टू बाहर होगा, इसमें भी क्या हो जाएगी, फाइव मेंबर। दोनों सिस कॉन्फ़िगरेशन में है, दोनों सेम साइड है। अगर अपोजिट साइड होते तो डिहाइड्रेशन नहीं होता। ये मैकेनिज्म से होता है, ट्रांजिशन स्टेट मैकेनिज्म चलती है, मतलब बॉन्ड का बनना टूटना साथ साथ होता है, कंसंट्रेट मैकेनिज्म। और यहां से अगर आप एच टू ओ बाहर करोगे तो बहुत ही अनस्टेबल कंपाउंड बनेगा, क्योंकि ये one two three four five six और बीच में आ गई इनके ऑक्सीजन, सेवन मेंबर रिंग बन गई जो कि लेस स्टेबल है। हमें यही पूछा है कि least reactive to give an anhydride, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा थर्ड। थर्ड है वो है लीस्ट रिएक्टिव, क्योंकि यहां पे स्टेबल प्रोडक्ट नहीं बन रहा है। Next, the decreasing order of E G of alkaline hydrolysis. Alkaline hydrolysis मतलब बेसिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस करवाना है फॉर the following ester. मैं थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे दूं, बेसिक मीडियम में एस्टर का हाइड्रोलाइसिस सपोनिफिकेशन रिएक्शन कहलाता है। बेसिक मीडियम में एस्टर का हाइड्रोलाइसिस सपोनिफिकेशन रिएक्शन कहलाता है और इरिवर्सिबल रिएक्शन होती है। एक्चुअली में होता क्या है, ठीक है, पहले तो उस कंसेप्ट को समझो, फिर यह समझ में आ जाएगा कि ये एस्टर है। मान लो एक सिंपल एस्टर लिया हमने, बेसिक मीडियम मतलब N A O H, ठीक है, तो इसका O H minus क्या करेगा, अटैक करेगा यहां पे और ये यहां से यहां। ये जो है ये होती है स्लो और आर डी एस स्टेप होती है। ये क्या है, hydrolysis of ester in basic medium, basic medium known as saponification reaction. साबुन बनाते हैं इससे, इसलिए बोला सपोनिफिकेशन। तो ये स्लो और आर डी एस है, तो न्यूक्लियोफाइल तो फिक्स कर दिया O H minus. अब यहां पे इस कार्बोनिल कार्बन की, इस एस्टर का जो सी ओ ग्रुप है, इस पे जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा ये O H minus उतनी ही जल्दी अटैक करेगा। कंसेप्ट समझना, पकड़ के रखना कंसेप्ट को। ये O H minus जितनी जल्दी इस कार्बोनिल कार्बन पे अटैक करेगा, रेट ऑफ रिएक्शन उतनी ही फास्ट होगी। अब अटैक जब करेगा तो यहां पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए, जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज O H minus उतनी जल्दी अटैक करेगा। अब यहां पॉजिटिव चार्ज मुझे बढ़ाना है, मतलब इसके पॉजिटिव चार्ज को अगर मैं केमिस्ट्री की लैंग्वेज में बोलूं तो इलेक्ट्रोफिलिसिटी, तो मैं बोलूं by as well as electrophilicity इंक्रीज किसकी, इस कार्बन की। Rate of reaction, rate of reaction क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। जैसे जैसे इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ेगी इसकी रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अब इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ने के लिए यहां पे पॉजिटिव चार्ज बना, तो ये आर कैसा होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, जो इलेक्ट्रॉन क्या करे, विड्रॉइंग करे। तो मैं बोलूं कि सबसे पहले तो सी ओ ई टी, यहां पे अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग लगा हुआ है तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव तो ये होगा। फिर सिंपल जिसपे कोई ग्रुप नहीं लगा हुआ है, सबसे लीस्ट रिएक्टिव कौन होगा, जिस पर यहां पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है वो सबसे लीस्ट रिएक्टिव होगा। ये मैंने रिएक्शन का कंसेप्ट बताया है। अब आ जाओ अपने क्वेश्चन पे, सॉल्व हो जाएगा, कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत इजी सा कंसेप्ट है। क्वेश्चन पे बात करें, कंसेप्ट समझाया, क्वेश्चन देखें। यहां पे देखो इस रिंग का रेजोनेंस लगेगा, एन ओ टू का क्या लगेगा, माइनस are, मतलब ये कौन सा हो गया, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग। इसको सिंपल मान लो क्योंकि रिंग तो सब में कॉमन है, रिंग तो सब में कॉमन है। एस का मतलब सिंपल, जिसपे कुछ नहीं लगा हुआ मतलब सिंपल। रिंग तो सब में कॉमन है, एन ओ टू का माइनस are लग रहा है, ओ सी एच थ्री का क्या लगेगा, प्लस are, मतलब ये क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग। सी एल का क्या लगता है, माइनस आई, सी एल का क्या लगता है, माइनस आई, और ये सिंपल। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन, थर्ड, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग। फिर ये भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग हो गया minus I, but minus I से डोमिनेट कौन होता है, माइनस are second, फिर सिंपल फर्स्ट, उसके बाद फोर्थ। ऐसा ऑप्शन चेक करें भैया, third second fourth first fourth, ये रहा थर्ड, तो third is correct answer. Simple, ester का hydrolysis. Okay next, the major product formed in the reaction given below will be, one degree amine है, कैसी है, एलिफेटिक एमीन है, और यहां पे N A N O two H C L zero to five degree Celsius, reaction कौन सी है, डाई एजोटाइजेशन, डाई एजोटाइजेशन रिएक्शन है। पहले डायजोनियम सॉल्ट बनेगा और ये क्या होता है, बाहर होता है, और एल्कोहल जुड़ता है इस रिएक्शन में। रिएक्शन क्या है ये, R N H two one degree amine, वो भी एलिफेटिक, एरोमेटिक नहीं, एलिफेटिक, एलिफेटिक। इसकी रिएक्शन कराते हैं एच एन ओ टू से या फिर N A N O two plus H C L से। तो पहले तो बनता है R N two plus C L minus alkyl diazonium salt, फिर ये एन टू बाहर होता है, कार्बोकेटाइन बनता है, कार्बोकेटाइन में रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी, तो रीअरेंजमेंट होता है। उसके बाद during reaction H two O जो बाहर होता है उस एच टू ओ का OH माइनस इस पे क्या कर जाता है, अटैक कर जाता है। फाइनली प्रोडक्ट क्या बनता है, एल्कोहल बनता है। पढ़ी होगी ना सबने रिएक्शन।
तो ये वही रिएक्शन है, उसी रिएक्शन के कंसेप्ट में मैं इसको करने वाला हूं। करें, ठीक है। देखो रिएक्शन को करते हैं तो हमें दिया हुआ क्या है, पहले तो ये देखें, हमें ये दिया हुआ है ये, और यहां पे एन एच टू। तो पहले ये बनेगा, जो भी रिएजेंट आपको दिया हुआ है उससे सबसे पहले ये बनेगा, गुड लिविंग ग्रुप बाहर हो जाएगा, कार्बोकैटायन। अब यहां से रिंग एक्सपेंशन की पॉसिबिलिटी है, रिंग एक्सपेंशन, रिंग का क्या हो जाए, एक्सपेंशन हो जाए। और जब रिंग एक्सपेंशन होगा तो रिंग एक्सपेंशन में ये बॉन्ड टूटेगा, और ये बॉन्ड टूटेगा तो ये रिंग एक्सपेंशन मैंने करवाया। अच्छा, यहां भी अटैक कर सकता है सी एच टू पे, यहां भी अटैक एच टू ओ कर सकता है, पॉसिबिलिटी इस प्रोडक्ट की भी है, ये भी बन सकता है, बट ये मेजर प्रोडक्ट नहीं आएगा। एक पॉसिबिलिटी तो ये है, या फिर रिंग एक्सपेंशन हो जाए तो रिंग एक्सपेंशन हो जाएगा तो ये बॉन्ड बन जाएगा, ये यहां से टूट गया और ये बॉन्ड बना तो यहां पे क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। देखो ये यहां से वन टू और थ्री नंबर पे क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज, तो यहां से ये हो गया, समझ में आ रही है बात, ये बॉन्ड यहां से टूट गया तो इस पे, इस पे और इस पे आ गया पॉजिटिव चार्ज, यहां पे आ गया। अब देखो इससे ज्यादा स्टेबल है क्या, पहले इसके पास एक्सपेंशन हुआ है तो रिंग की स्ट्रेन रिलीज हुई है, अब इसके बाद यहां भी OH माइनस क्या कर सकता है, अटैक कर सकता है। अब ऑप्शन चेक करें, ऑप्शन बेस्ड आंसर जाएगा कि कौन से ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। ऑप्शन आपको दिए हुए हैं विदाउट एक्सपेंशन एन ओ टू नहीं जुड़ेगा, C H two O H six member ring भी कर दी, सी एच टू ओ एच इतने कार्बन लाया कहां से, तो इसका मतलब यहां से अगर बात करें ऑप्शन की बात करें C H two O H ये वाला नहीं है, C H two N O two ये वाला नहीं है, ये वाला नहीं है, ये थोड़ा सा आप इसको सही कर लें, ये वाला जो है ना ये वाला आंसर आएगा, बट यहां थोड़ा सा मिस्टेक हुआ हुआ है। मिस्टेक क्या हुआ है वो देखें कि आपको दिया हुआ था ये वाला C H two O H, एक कार्बन है यहाँ पे, वो कार्बन मिसिंग है यहाँ पे, तो ये O H एक कार्बन के बाद लगा हुआ है, मतलब आंसर आएगा ये सेकंड। कंसेप्ट समझ गए ना, कंसेप्ट समझ गए ना, ये टेक्निकल मिस्टेक हो गई है प्रिंटिंग में, कंसेप्ट समझ में आना चाहिए। और ये O H ये वाला मतलब सेकंड is correct answer, इसका आंसर जो जाएगा वो जाएगा सेकंड। क्लियर, सही कर दिया मैंने इसको, यहां एक कार्बन और बढ़ा लेना आप, ये सेकंड आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट, बहुत ही शानदार क्वेश्चन, बेहतरीन question. The correct match between item first and item second is, इधर दिए हुए हैं lysine, furfural, benzyl alcohol, styrene, और इधर दिए हैं one naphthol, ninhydrin, K M N O four, ceric ammonium nitrate test, यह अभिकर्मक है और इधर टेस्ट है। तो देखो इधर लाइसिन क्या है समझना, मैं एक एक चीज को समझा रहा हूं, इस क्वेश्चन को समझ लेना टाइम लगेगा बट आपको मजा आ जाएगा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन देख के कि करना क्या है हमें। देखें पहला दिया हुआ है लाइसिन, लाइसिन का स्ट्रक्चर देखते हैं तो लाइसिन अल्फा एमिनो एसिड है, अल्फा एमिनो एसिड है क्या ये अल्फा एमिनो एसिड का एग्जांपल है। स्ट्रक्चर बेसिक स्केलेटन क्या होता है एमिनो एसिड का, C H two N H two C O H, और यहां पे अगर आप जोड़ दोगे सी एच टू फोर और ये एन एच टू तो ये बन जाएगा लाइसिन। ये तो हुआ लाइसिन, ठीक है। सेकंड क्या दिया हुआ है, सेकंड दिया हुआ है फरफ्यूरल, उसकी बात करेंगे benzyl alcohol, styrene. Benzyl alcohol ये वाला होता है C H two O H benzyl alcohol, ये वाला बेंजाइल एल्कोहल है। स्टायरीन ये वाला होता है, this is styrene. सारे बता दिए कंपाउंड। अब फरफ्यूरल क्या है, लाइसिन इधर क्या दिया हुआ है, इधर दिया हुआ है वन नेप्थोल निनहाइड्रीन। आपने पढ़ा होगा कि निनहाइड्रीन टेस्ट होता है प्रोटीन का, निनहाइड्रीन टेस्ट होता है वो प्रोटीन का होता है। पहली बात तो निनहाइड्रीन की स्ट्रक्चर क्या होगी ये भी दिमाग में आ रहा होगा। तो निनहाइड्रीन की स्ट्रक्चर की अगर बात करूं तो ये देखो अल्फा एमिनो एसिड, ठीक है, और निनहाइड्रीन टेस्ट किसके लिए यूज में लेते हैं, निनहाइड्रीन टेस्ट किसके लिए यूज में लेते हैं? पहले तो देखो अल्फा अल्फा एमिनो एसिड इसके लिए यूज में लेते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड, पेप्टाइड बॉन्ड के लिए भी यूज में लेते हैं, प्रोटीन, इनके लिए हम निनहाइड्रीन टेस्ट यूज में लेते हैं। Alpha amino acid, peptide bond और प्रोटीन। निनहाइड्रीन बोलते किसको है, इस कंपाउंड का नाम है निनहाइड्रीन।
यहां एक ही कार्बन पे दो OH स्टेबल है हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण, इसका नाम है निनहाइड्रिन। तो जब हम एमिनो एसिड को निनहाइड्रिन सॉल्यूशन के साथ रिएक्ट करवाते हैं, एमिनो एसिड का अगर आप निनहाइड्रिन सॉल्यूशन के साथ रिएक्शन करवाओगे तो ब्लू वॉयलेट कलर अपीयर होता है। ये टेस्ट है प्रोटीन का, पेप्टाइड बॉन्ड का, अल्फा एमिनो एसिड का। वापस बोल रहा हूं, जब आप अल्फा एमिनो एसिड ले लो या पेप्टाइड बॉन्ड ले लो या प्रोटीन ले लो, इसको निनहाइड्रिन के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो ब्लू वॉयलेट, मतलब ये दोनों रिएक्ट करेंगे और ब्लू वॉयलेट कलर अपीयर होगा, ब्लू वॉयलेट कलर। और ये टेस्ट है किसका, निनहाइड्रिन का। तो यहां पीछे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि लाइसिन, लाइसिन देगा निनहाइड्रिन टेस्ट। तो एक आंसर तो अपने पास यहां पे आ चुका है कि एक का क्या आने वाला है, क्यों आने वाला है। फरफ्यूरल टेस्ट, ये फरफ्यूरल टेस्ट का नाम है। ये टेस्ट क्या है इसके बारे में बताता हूं। देखें फरफ्यूरल टेस्ट, इस टेस्ट से हम क्या कर सकते हैं, फरफ्यूरल टेस्ट से हम ग्लूकोज और फ्रक्टोज में डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। बाय this test, screenshot लेना स्टार्ट रखें, by this test we can distinguish between fructose and glucose. इससे हम कर सकते हैं। टेस्ट क्या है? टेस्ट है dilute solution, dilute solution of sugar, जो भी शुगर दी उसका डाइल्यूट सॉल्यूशन ले लो, उसकी रिएक्शन करवाओ one naphthol, one naphthol in presence of concentrate H C L. किसकी प्रेजेंस में करवानी है? कंसंट्रेट एच सी एल की प्रेजेंस में आपको रिएक्शन करवानी है, ठीक है। If purple colour appear, if purple colour appear then fructose present. अगर पर्पल कलर अपीयर होता है तो फ्रक्टोज क्या है, प्रेजेंट है, यदि पर्पल कलर अपीयर होता है तो। और यदि पर्पल कलर नहीं आता है तो ग्लूकोज है। तो फरफ्यूरल टेस्ट में कौन सा रिएजेंट यूज में लेते हैं? One naphthol. क्या ऑप्शन में ऐसा दिया हुआ है क्या? वन नेप्थोल दिया हुआ है, तो बी का आंसर आएगा पी।
बेंजाइल एल्कोहल, एल्कोहल का टेस्ट होता है ceric ammonium nitrate test, Kahn test इसको बोलते हैं, रेड पी पी टी बनती है। ये टेस्ट है किसका, एल्कोहल का, तो इसमें आ जाएगा एस। स्टायरीन, स्टायरीन को आप किससे करोगे, केमनोफोर से, बेयर रिएजेंट। अब मैं इसको साफ कर देता हूं एक बार, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है वो स्क्रीनशॉट ले सकता है भैया, ये आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लें इसका, अगर आपको स्क्रीनशॉट चाहिए तो, क्योंकि मैं इसको मिटाने वाला हूं। ओके देखें, अब क्वेश्चन पे आते हैं वापस। लाइसिन, निनहाइड्रीन क्यों, फर्फ्यूरल, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में डिस्टिंग्विश करते हैं, तो इसका आ गया वन नेप्थोल पी, तो फर्फ्यूरल टेस्ट बोलते हैं उसको। Benzyl alcohol, ceric ammonium nitrate test, सभी टाइप के एल्कोहल देते हैं, one degree, two degree, three degree. Alcohol का टेस्ट है सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट, तो ये एस। फिर उसके बाद बताया स्टायरीन, स्टायरीन में डबल बॉन्ड, तो बेयर रिएजेंट, ये वाला बेयर रिएजेंट, बेयर रिएजेंट मान लो या कुछ भी मान लो, बेयर रिएजेंट नहीं मानोगे तो केमनोफोर इसको ऑक्सीडाइज करेगा, ये केमनोफोर को रिड्यूस कर देगा, एम एन प्लस टू में कलरलेस कर देगा, मतलब केमनोफोर को कलरलेस कर देगा स्टायरीन, ये टेस्ट है इसका, तो यहां आ जाएगा आर। ऐसा ऑप्शन चेक करेंगे, ए में क्यू, ए में क्यू, ए में क्यू तीन जगह दिया हुआ है, बी में पी, बी में पी दो जगह दिया हुआ है, तो ये तो कैंसिल, बी में पी यहां भी दिया हुआ है, ये तो ए में क्यू नहीं है इसलिए कैंसिल आउट, यहां A Q B P, C, C में एस, सी में एस यहां दिया हुआ है, तो यहां से भी क्वेश्चन सोल्व होता, डी में आर, तो आंसर जाएगा हो जाएगा फोर्थ। बढ़िया क्वेश्चन था, टाइम लगा बट टेस्ट भी मैंने बताए, निनहाइड्रीन टेस्ट वगैरह की बात की। नेक्स्ट, ये सिंपल क्वेश्चन है, the major product obtain in the following reaction, N A O E T, base दिया हुआ है क्या, बेस, तो बेस इस एसिडिक हाइड्रोजन को हटाएगा, यहां से इनोलेट बनेगा, क्योंकि यहां आपको दिया हुआ है N A O E T minus और ये पॉजिटिव, तो यहां से ये न्यूक्लियोफाइल बनेगा और ये इस रिंग पे अटैक करेगा, ये इलेक्ट्रॉन यहां से फेवरेबल कंडीशन, यहां से अटैक इस पे करवाओगे तो रिंग फेवरेबल नहीं हो रही, हमें पता है कि साइक्लिक प्रोडक्ट बना हुआ है, तो डेफिनेटली ऑप्शन चेक करने होते हैं, साइक्लिक प्रोडक्ट बनेगा तो ये कंडेंसेशन टाइप रिएक्शन है, एस्टर का न्यूक्लियोफाइल बनाना है, कीटोन पे अटैक करवाना है, तो यहां से आपके पास जो पहला प्रोडक्ट आएगा वो ये वाला आएगा, C double bond O C H two C O E T, इस पे अटैक कर गया, यहां क्या बन गया O H, क्योंकि ये आया तो इस पे कौन सप्लाई हो गया, H plus supply हो गया, H two से H plus supply हो गया। हीट दिया हुआ है तो यहां से क्या निकल जाएगा, H two O क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। ऐसा प्रोडक्ट आप देखोगे तो फाइनली प्रोडक्ट आपके पास ये वाला आएगा, double bond O और ये सी ओ और ये ई टी और ये बॉन्ड और यहाँ पे क्या है, डबल बॉन्ड। ऐसा ऑप्शन चेक करने जाएं तो ऐसा ऑप्शन, अच्छा एक सी एच टू एक्स्ट्रा है, ये फिर मिस्टेक हो गई, एक सी एच टू यहाँ है, यहाँ भी एक सी एच टू ये प्रेजेंट है, तो यहाँ भी एक सी एच टू आएगा, ये सी एच टू है यहाँ पे, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा आपका third, third is correct answer. एक सी एच टू बाहर है, ठीक है, ये समझ में आ गया ना, ये सी एच टू है यहाँ पे, ये भी सी एच टू है यहाँ पे, और यहाँ भी क्या है C H two, C H two, ये सी एच टू और ये सी एच टू, तो आंसर कौन सा जाएगा, third. Clear. Next, an aromatic compound A having molecular formula C seven H six O two on treating with aqueous ammonia, O two मतलब दो कार्बोक्सिलिक एसिड हो सकते हैं, तो यहां से हीटिंग विथ कंपाउंड बी, ठीक है, the compound B on reaction with molecular bromine and potassium hydroxide, ये देखो ब्रोमीन मतलब B R two, potassium hydroxide मतलब के ओ एच, ठीक है, compound C molecular formula C six H seven N nine, तो यहां पे ये है हाफमान ब्रोमेमाइड का प्रोडक्ट, ये रिएजेंट है, हाफमान ब्रोमेमाइड रिएक्शन का रिएजेंट है। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन रिएक्शन हो जाएगा अपने पास कि हमें रिएक्शन करवानी है कंपाउंड की, तो ये फॉर्मूला फॉलो कर रहा है, इसके अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाएं तो देखो क्या होता है, ये दिया हुआ है C O H N H three N H two, साथ में हीट दी हुई है तो एच टू बाहर हो जाएगा। पहले ये बनेगा C double bond O O minus N H four plus acid base, फिर उसके बाद हीट देगा तो एच टू बाहर देगा, तो दोनों का सेम ही प्रोडक्ट एक साथ लिख देता हूं, ये वाला बन गया एमाइड, ठीक है। इसकी रिएक्शन किससे करवाई, K O H plus B R two से। कौन सी रिएक्शन है, हाफमान ब्रोमेमाइड, सी ओ गायब हो जाएगा, क्या क्या बन जाएगा एन एच टू। क्या ये फॉर्मूला फॉलो कर रहा है क्या? फॉर्मूला क्या दिया, C six H seven N, C six H seven N follow कर रहा है, इसका मतलब कंपाउंड यही आएगा। बाकी अमोनिया के साथ रिएक्शन अलग वे से होगी। हाफमान ब्रोमाइड से हमें क्वेश्चन का कंसेप्ट समझ में आया। रिएक्शन आंसर की बात करें, आंसर पे चलें, स्क्रीनशॉट ले लें, प्रॉब्लम आ रही होगी स्क्रीनशॉट लेने में। तो यहां पे आंसर जो जाएगा वो जाएगा अपना fourth, fourth is correct answer. Clear, okay. Next देखें, चलो नेक्स्ट की बात करते हैं। The major product of the following reaction, K M N O four K O H, alkaline ऑक्सीडेशन, तो इसका भी ऑक्सीडेशन हो जाएगा, इसका भी ऑक्सीडेशन हो जाएगा, हीट दिया हुआ है तो कीटोन का भी हो जाएगा। तो पहले बनेगा salt, C double bond O K, और इधर भी C double bond O K। फिर dilute H two S O four, ये क्या कर देगा, H supply कर देगा, तो एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, और फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा C O H C O H, नाम है नाम है टर्थेलिक एसिड, कंपाउंड का नाम है टर्थेलिक एसिड, प्रोडक्ट बन जाएगा। Next, a compound X on treatment with B R two N A O H, कोई कंपाउंड एक्स है, इसकी रिएक्शन करवाई B R two plus N A O H से, यहां से पता लग रहा है हाफमान ब्रोमेमाइड। कौन सी रिएक्शन हुई है? हाफमान ब्रोमेमाइड हुई है, ये पता आइडिया लगा रहे हैं हम, पक्का नहीं है कंफर्म हुई है नहीं है, आगे पता लगेगा। Provide C three H nine N, ये प्रोवाइड कराता है, तो डेफिनेटली हाफमान ब्रोमेमाइड हुई है क्योंकि ये एमीन का फॉर्मूला है। तो यहां ये बना आपके पास C H three C H two C H two N H two, में भी ये हो सकता है या फिर ये वाला हो सकता है C H three C H N H two और ये सी एच थ्री, या तो ये वाला है या ये वाला है, ठीक है। Which give positive carbyl amine test, दोनों ही पॉजिटिव क्या देंगे, कार्बिल एमीन टेस्ट देंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो अक्स है ना, ये क्या होना चाहिए, एमाइड। अगर ये वाला प्रोडक्ट बना है, इसकी बात हो रही है भाई, कार्बिल एमीन टेस्ट किसका है, give positive carbyl amine test, ये टेस्ट है test for one degree amine, ये मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूं इसकी, किसका टेस्ट है, test for one degree amine, one degree amine का टेस्ट है, test for one degree amine. तो यहां से पॉसिबिलिटी दो जनरेट हो गई आपके पास कि अगर ये है तो अगर मैंने इसकी रिएक्शन करवाई है N A O H B R two से, N A O H B R two से, तो ये तो इससे बना होगा C H three C H two C H two C O N H two, इससे बना होगा, सी ओ गायब हो गया, एन एच टू लग गया। ये वाला अगर बना है एन ए ओ एच और बी are to से, तो ये इससे बनेगा C H three C H C double bond O N H two और ये सी एच थ्री। अब या तो ये है या ये है, तो यहां आपको दिया हुआ है ये वाला, First is correct answer, simple Hofmann bromide. Next, hmm आगे फिर बहुत ही बेहतरीन question, the correct match between item first and item second, आइटमों के पीछे पड़ा हुआ है। इधर क्या दिया है, T Y R, A S P, S E R, L Y S, you know, जानते हो। टी why are है टायरोसिन, ए एस पी है एस्पार्टिक एसिड, यह है सेरीन और एल वाई एस है लाइसिन। और ये चारों ही जो है ना, ये है एमिनो एसिड। कौन से हैं? एमिनो एसिड है। मतलब क्या इस क्वेश्चन से क्या पता लग रहा है कि आपको एमिनो एसिड्स की स्ट्रक्चर आनी चाहिए, तभी आप बता पाओगे, अदरवाइज ये क्वेश्चन सोल्व नहीं कर पाओगे। स्ट्रक्चर आनी चाहिए। अब स्ट्रक्चर आपके एन सी ई आर टी में बीस एमिनो एसिड दिए हुए हैं, उनकी स्ट्रक्चर आप ध्यान रखें और ध्यान रखनी ही पड़ेगी क्योंकि क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वहां पे, इसका कोई सॉल्यूशन भी नहीं है। तो यहां बेसिक स्केलेटन क्या होता है? टायरोसिन, देखो बेसिक स्केलेटन ये होता है कि R C H N H two और ये सी ओ एच, ये होता है अल्फा एमिनो एसिड का बेसिक स्केलेटन। Are को वेरी करोगे तो अलग अलग टाइप के एमिनो एसिड बनेंगे। तो अगर यहां बनाना है आपको टायरोसिन, तो यहां मैं आर बराबर लिख देता हूं, उसकी स्ट्रक्चर बनती जाएगी। टायरोसिन क्या है, आप ये लगा दो, फिनोलिक ग्रुप है O H, ठीक है, और आगे सी एच टू, ये आपका आर है, बाकी इसके आगे ये स्केलेटन जुड़ जाएगा। कौन सा ग्रुप है? फिनोलिक, ठीक है। एस्पार्टिक में क्या लगाना है? सी ओ एच, ठीक है, C O H C H two, ये एस्पार्टिक। सेरिन में क्या लगाना है? O H C H two, alcohol है। लाइसिन की स्ट्रक्चर अभी पीछे वाले क्वेश्चन में बताइए क्या लगाना है, एन एच टू और ये सी एच टू का होल थ्राइज और ये सी एच टू। अब इनका टेस्ट देख लो, carbylamine test, ester, carbylamine test कौन देगा? वैसे तो सब में N H two group present है तो सभी देंगे, बट आपको सिंगल चॉइस दिए हुए हैं तो कार्बिल एमीन टेस्ट देगा ये एन एच टू ग्रुप। तो इसका मतलब कार्बिल एमीन टेस्ट वाले में तो आएगा लाइसिन एस आएगा इसमें तो, Phthalein dye test, जब मैं आपको कार्बोनिल कंपाउंड के पेपर का सॉल्यूशन करवा रहा था, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस के सॉल्यूशन करवा रहा था, तब मैंने बोला था फिनोल की रिएक्शन, फिनोल की रिएक्शन जब हम एनहाइड्राइड से करवाते हैं, थैलिक एनहाइड्राइड से, तो फिनोल थेनिल बनता है। याद है जो फिनोल का टेस्ट है, मतलब थेलिन डाई टेस्ट ये है टेस्ट फॉर फिनोल, फिनोल का टेस्ट है, टेस्ट फॉर फिनोल, ये टेस्ट है फिनोल का। कार्बिल एमीन टेस्ट, तो फिनोल, फिनोलिक ग्रुप है किसमें, टायरोसिन में है, तो इसका आ जाएगा P. Ester test, carboxylic acid का टेस्ट होता है। कार्बोक्सिलिक एसिड में जब एल्कोहल डालते हैं in presence of concentrate H two S O four, ethyl alcohol डालते हैं in presence of concentrate H two S O four, then fruit smelling compound formed, ये एस्टर का फॉर्मेशन होता है, प्लीजेंट स्मेल वाला कंपाउंड बनता है, जो एस्टर बनता है एस कार्बोक्सिलिक एसिड की एल्कोहल के साथ रिएक्शन। तो ये वाला एस्टर टेस्ट कौन देगा, एस्पार्टिक एसिड, जिसमें कार्बोक्सिलिक एसिड क्या है, प्रेजेंट है, तो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा क्यू। क्लियर। ये थेलिन डाई टेस्ट आपको पता होगा ना, फिनोल, ये थैलिक एनहाइड्राइड, आप देखें स्लाइड कार्बोनिल वाली, और ये फिनोल की रिएक्शन, कंस दो मोल काम में आते हैं इसके, concentrate H two S O four, phenolphthalein बनता है कलरलेस, फिर बेसिक मीडियम में वो पर्पल कलर का हो जाता है। तो ये यहां पे ये है थेलिन डाई टेस्ट, ये वाला थेलिन डाई टेस्ट। तो आंसर तो आ गया, ए का क्यू, बी का एस, सी का पी, सी का पी, ए का क्यू, बी का एस, सी का पी, फोर्थ ऑप्शन है क्या, तो आंसर जाएगा फोर्थ। क्लियर। मतलब ये स्ट्रक्चर्स आपको पता है तभी क्वेश्चन आप अप्रोच कर सकते हो। Next, the major product of the following reaction. वापस से वही घूम फिर के क्वेश्चन आ रहे हैं, एक ही टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, एक ही कंसेप्ट पे। इसका क्वेश्चन हमें करना है। आपको दिया हुआ क्या है पहले तो ये देखें, आपको दिया हुआ है ये वाला, इधर दिया हुआ है O C O C S three, आगे इधर दिया हुआ है one two three three C S two और एन एच टू, एक दूसरे से वन थ्री पोर्शन पे, वन टू थ्री और ये एन एच टू, ठीक है। फिर आगे रिएक्शन में क्या दिया हुआ है, N A N O two H plus, Diazonium salt, N H two बाहर क्या लग जाएगा, एल्कोहल लग जाएगा। तो पहला ये बन गया, ठीक है। अब मैं इनको सही दिखा देता हूं। यहां पे है आपके पास C O C O C S three, इसकी थ्री पोर्शन पे है वन टू थ्री और क्या लग गया O H। आगे क्या दिया हुआ है, C R O three H plus chromic acid, strong oxidising agent, इस वन डिग्री एल्कोहल का क्या कर देगा, ऑक्सीडेशन कर देगा, किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो क्या बन जाएगा, O C O C H three one two three E L O one two three, और इसको कन्वर्ट कर दिया सी ओ एच में, ठीक है। आगे क्या दिया हुआ है, H two S O four concentrate H two S O four heat, concentrate H two S O four heat, इसको हटाएगा क्या, यहां से क्या बन गया, ये इलेक्ट्रोफाइल बन गया। ये कौन सा डायरेक्टिव है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव, इसकी पैरा पोर्शन पे ये सी ओ क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। तो क्या हुआ, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। तो फाइनली प्रोडक्ट क्या आया, O C O C H three, और इधर आपके पास बन गया यहां से ये one two three double bond O, ये जुड़ गए। आंसर ये वाला आंसर आएगा। ऐसा ऑप्शन चेक करें भैया, ऐसा ऑप्शन कहां दिया हुआ है चेक करें, स्क्रीनशॉट ले लें सॉल्यूशन का, साफ कर रहा हूं। ऑप्शन चेक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन वन थ्री से सी ओ के इस पे होना चाहिए, ये वन टू थ्री से ये जुड़ा ओ एच। अच्छा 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 एक मिनट और, यहां पे जब ये कंसंट्रेट H two S O four आपको दिया हुआ है ना, तो एक तो यहां पे आपने ओ एच लगाया, फिर उसको कार्बोक्सिलिक एसिड में, तो यहां से ये सी डबल बॉन्ड ओ में कन्वर्ट हो गया, इसका भी क्या हो जाएगा, हाइड्रोलाइसिस, एसिडिक मीडियम में एस्टर का हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, इधर ओ एच और ये H, ये काम भी हो जाएगा। तो ठीक है, तो फाइनली जो प्रोडक्ट बनाना अपना ये बन गया, इधर ये O H में कन्वर्ट हो गया, यहां से वन, ये टू, ये वन टू और ये सी ओ और ये यहां से जुड़ गया था, ये वाला फाइनल प्रोडक्ट है। और ऐसा प्रोडक्ट हमें जो दिया हुआ है पैरा पोर्शन पे सी ओ फर्स्ट, तो first is correct answer. Clear. Next, The increasing order of reactivity of the following with L I L H four, L I L H four के साथ रिएक्टिविटी की बात करेंगे तो क्वेश्चन को समझें। H minus attack करेगा किसमें से, L I L H four में से अटैकिंग स्पीसीज कौन है, H minus. इसमें भी H minus attack करेगा, ये भी कहां से आया, L I L H four से, मतलब मैं जिसको लिख देता हूं L A H। यहां भी H minus attack करेगा, ठीक है, L A H में से, और इसमें भी H minus attack करेगा। अब H minus attack करेगा तो इस ये यहां अटैक करेगा, ये यहां से ये यहां से यहां, पहली पॉसिबिलिटी यही है। इसमें भी यहां अटैक करेगा, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, इसमें भी यहां अटैक करेगा और इसमें भी यहां अटैक करेगा। अब आपको क्या देखना है, these are acid derivative, ये सभी एसिड डेरिवेटिव है, and acid derivative give acyl nucleophilic substitution reaction. पहले न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है, एडिशन होता है, सेकंड स्टेप में क्या हो जाता है, एलिमिनेशन हो जाता है। अब यहां H minus ये स्लो और आरडीएस है, ये स्टेप क्या है, स्लो और आरडीएस। H minus यहां अटैक कब करेगा, जब यहां पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा से ज्यादा हो। तो एन एच टू का क्या लग रहा है इस पे, प्लस are, तो ये तो इसकी रिएक्टिविटी को कम कर रहा है। ओ सी एच थ्री का क्या लग रहा है यहाँ पे, प्लस are, ये भी रिएक्टिविटी कम कर रहा है। यहां भी इसका क्या लग रहा है, प्लस are, तो ये भी रिएक्टिविटी कम कर रहा है। यहां Cl का क्या लग रहा है, माइनस आई, तो इसका मतलब मोस्ट रिएक्टिव तो कौन हो गया, C, क्योंकि हमें यहां पॉजिटिव चार्ज ज्यादा से ज्यादा चाहिए, इस कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी नेचर मैक्सिमम होनी चाहिए, जितनी ज्यादा मैक्सिमम होगी रेट ऑफ रिएक्शन उतनी फास्ट होगी। तो यहां plus R plus R plus R. अब देखो एन एच टू का प्लस are सबसे ज्यादा, फिर ओ सी एच थ्री का, इस ऑक्सीजन का प्लस are कम लगेगा क्योंकि ये दोनों तरफ डिलोकलाइज हो रही है, जब ये इधर जाएगी तब इसकी रिएक्टिविटी बढ़ जाएगी, तो इसका मतलब फिर कौन आएगा, डी। इन दोनों में से दोनों का प्लस are ज्यादा किसका होता है, एन एच टू का, तो फिर कौन आ जाएगा, बी, और उसके बाद A, C D B A. Increasing order पूछा है, C D B A first answer. Next, the major product of the following reaction, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम्पल है ये Friedel Craft reaction, Friedel Craft acylation, ठीक है। मैकेनिज्म समझा देता हूं क्या बनेगा, समझ में आ गई होगी या नहीं आई होगी तो देखें आगे।
दिया हुआ क्या है क्वेश्चन में, ये दिया हुआ है Cl के साथ रिएक्शन करवानी है, ये बेंजीन रिंग दी हुई है, इसकी रिएक्शन करवानी है इससे A L C L three Lewis acid, oxygen अपने लोन पर इसको डोनेट करेगा। तो पहले क्या बनेगा, ऑक्सीजन अब जब लोन पे डोनेट करेगा, क्योंकि वो ऑक्सीजन ज्यादा बेसिक है कंपेरेटिव टू इसके लोन पे डिलोकलाइज हो रहे हैं, उसके लोन पे डिलोकलाइज नहीं हो रहे, इसलिए वो ज्यादा बेसिक है, वो इजीली अवेलेबल होंगे A L C L three के लिए। तो यहां से देखो, यहां से मैं कोई डायरेक्ट नहीं बता रहा, डायरेक्ट ही बता दिया तो फिर सॉल्यूशन का मतलब क्या हुआ। तो यहां से ये बना C double bond O A L C L three negative और ये आ गया positive, oxygen C double bond O, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, ये बॉन्ड यहां से टूट जाएगा, इस पे पॉजिटिव चार्ज है ना, तो ये यहां से इधर टूट जाएगा। जैसे ही टूटेगा आपके पास बन जाएगा, उधर तो बन गया है, समझ में आ गई बात, ये बन जाएगा, मतलब इलेक्ट्रोफाइल क्या हो गया, जनरेट हो गया। कैसे हुआ उसका रीजन मैंने आपको बता दिया है। सर सिंपल सा कंसेप्ट है, कुछ भी नहीं है। आप इसको देखोगे तो बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। आप ऐसे भी देख सकते हो कि ये लोन पेयर इधर से इधर, ये इधर से इधर, और ये इसको वापस से क्या कर देगा, बाहर कर देगा, और ये इधर ऑक्सीजन के पास आ जाएगा। तो यहां से ये बना। अब इसका रिंग पे क्या करवाना है आपको, अटैक करवाना है। इसका रिंग पे क्या करवाना है, अटैक करवाना है। और जब रिंग पे अटैक करवाओगे तो आप देखो डायरेक्ट वे भी आप देख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि डायरेक्ट नहीं बताएंगे, हम डायरेक्ट भी बता देंगे। यहां से टूटा, ये इस रिंग की पैरा पोर्शन पे क्या कर जाएगा अटैक, क्योंकि ये कौन सा डायरेक्टिव है, ortho para directive, ortho para directive है, तो ऑर्थो पैरा पोर्शन पे अटैक कर जाएगा। तो जैसे ही ऑर्थो पैरा पोर्शन पे अटैक करेगा, आपके पास पहला प्रोडक्ट जो बनेगा, ये मैंने इलेक्ट्रोफाइल का जनरेशन कैसे हुआ है ये भी समझा दिया है, इधर O A L C L three कैसे बना है ये भी बता दिया है, एनहाइड्राइड है, पहले वहां पे अटैक करेगा, फिर ये बॉन्ड टूटेगा, ये बॉन्ड टूटेगा तो यहां से ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज खत्म, इधर डबल बॉन्ड ओ आना स्टार्ट हो जाएगा, और यहां से आगे जो रिएक्शन होगी ये अटैक करेगा तो ये बन जाएगा C L, और अटैक किधर से हो गया, C double bond O, फिर ये किससे जुड़ा हुआ है, बेंजीन, और इसके वन टू पोर्शन पे यहां क्या आया, C double bond O O my O, और यहां पे ये कुछ नहीं है, A L C L three minus, ठीक है। फिर यहां जब अटैक किया तो H plus बाहर निकला था, तो इस बॉन्ड को तोड़ देगा वापस से, और यहां क्या आ जाएगा, इस पे A L C L three बाहर हो जाएगा इधर से, और उस पर कौन आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन छोड़ के जाएगा इस बॉन्ड के, और वहां पे H plus supply हो जाएगा। जो जब इसने यहां अटैक किया था तो यहां से बाहर कौन हुआ था, H plus बाहर हुआ था, और फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा वो ये वाला आ जाएगा, C L C double bond O, और ये रिंग, और यहां से C O और ये O H। आगे कुछ दिया हुआ है क्या, देखो पहले, आगे में कुछ नहीं दिया हुआ, H two दिया हुआ है तो H two हो गया, ठीक है। तो ये वाला आंसर अपने पास आ गया। ऐसा ऑप्शन चेक करें भैया, दिया हुआ है कि कहीं, ये रहा C double bond O, C L की पैरा पोजिशन पे नहीं है, यहां पैरा पे है fourth, fourth is correct answer. Simple acyl nucleophilic substitution reaction. Next, coupling of benzene diazonium chloride with one naphthol in alkaline medium will give. देखें बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड क्या है, ये वाला है क्या, this is benzene diazonium chloride. इसकी रिएक्शन करवानी है वन नेप्थोल से, तो पहले ये तो है इलेक्ट्रोफाइल, ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल। अब सबसे पहले इलेक्ट्रोफाइल का आप डायरेक्शन डिसाइड करोगे तो इस रिंग में करेगा या इस रिंग में करेगा, जिस रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है उस रिंग पे अटैक करेगा। तो इस रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है तो रिंग डिसाइड की तो रिंग इस पे होगा, और इस पे होगा तो OH की ओर तो पैरा पोजिशन पे, पहले पैरा पोजिशन प्रीफर करता है, पहले पैरा पोजिशन प्रीफर करता है। तो यहां इसकी पैरा पोजिशन पे देखो ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां, तो इस पे पॉजिटिव, और ये यहां क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। एग्जाम्पल किसका है, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कौन सी है, कपलिंग। कौन सी रिएक्शन है, कपलिंग रिएक्शन है। और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा एन डबल बॉन्ड एन, और इधर OH और ये रिंग, रेड ऑरेंज डाई आएगी। कैसी आएगी, रेड ऑरेंज डाई, ये वाली आएगी। ऐसा ऑप्शन चेक करें, स्क्रीनशॉट ले लिया, अब मैं मिटा रहा हूं और ऑप्शन चेक करेंगे। O H वाली पे नहीं हुआ, O H वाली पे होगा, O H वाली पे होगा, ये रहा फर्स्ट, ठीक है। देखो फर्स्ट ऑप्शन देखो, तो आंसर जाएगा वो जाएगा first. Next, the major product in the following reaction. इस रिएक्शन में मेजर प्रोडक्ट क्या है? बेस है। बेस क्या करेगा? एसिडिक हाइड्रोजन को हटाएगा। मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन ये है, क्योंकि सिस्टम क्या हो रहा है? एरोमेटिक, नेगेटिव चार्ज आ गया और सिस्टम क्या हो गया? एरोमेटिक। फिर N minus nucleophile बन गया, इस पे क्या कर जाएगा? अटैक कर जाएगा और I को क्या कर देगा? बाहर कर देगा। That's a very very simple problem, बहुत सिंपल प्रॉब्लम है। तो यहां आंसर जो जो आएगा ना वो आएगा ये N N और यहां सी एच थ्री, यहां पे डबल बॉन्ड, ये N, ये डबल बॉन्ड N और ये एन एच टू, ये आंसर आएगा। बेस क्या करेगा? इस एसिडिक हाइड्रोजन को हटाएगा। देखो H कहां है? यहां पे है और यहां पे है, बट ये वाली ज्यादा एसिडिक है H इसके कंपैरिजन में, क्योंकि ये H पहले भी कंपाउंड एरोमेटिक है, बट एरोमेटिसिटी करेक्टर बढ़ेंगे H plus देने के बाद नेगेटिव चार्ज आएगा, वो negative charge C H three I पे क्या कर जाएगा? अटैक। ये कौन सी रिएक्शन हुई है? एस एन टू, और फाइनली आंसर आएगा ये वाला। ऐसा ऑप्शन चेक करें तो ऐसा ऑप्शन कहां पे? सेकंड पे, second is correct. Okay next, hmm C H C L three K O H. अच्छा ये रिएजेंट किसका है? ये दो रिएक्शन का रिएजेंट है, ठीक है। एक तो राइमर टीमान और एक ये है कार्बिल एमीन। तो राइमर टीमान तो किसके साथ होती है? फिनोल जब दिया हुआ हो तब तो राइमर टीमान होती है। और कार्बिल एमीन टेस्ट कब होता है? जब वन डिग्री एमीन दिया हुआ हो, चाहे वो एरोमेटिक हो चाहे एलिफेटिक हो। तो क्या यहां पे ये वन डिग्री एरोमेटिक एमीन है क्या?
वन डिग्री एरोमेटिक एमीन है, तो ये क्या करेगा, one degree aromatic C H C L three K O H, तो यहां इन दोनों रिएजेंट से यहां रिएक्शन होगी, उसका नाम होगा कार्बिल एमीन टेस्ट। और कार्बिल एमीन टेस्ट है क्या, वन डिग्री एरोमेटिक हो या वन डिग्री एलिफेटिक हो, इसकी reaction C H C L three K O H से करवाते हैं, कार्बीन से रिएक्शन होती है और बनता है आइसोसाइनाइड ए आर एन ये सी या फिर आर एन सी. ऐसा ही कुछ हमें यहां पे करवाना है, ऐसा ही कुछ हमें यहां पे करवाना है। तो करें तो देखो क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ आपको, यहां एन एच टू वापस बैक गया, देखा C O C H three और ये सी एन, तो पहले C H C L three K O H N H two का कार्बिल एमीन रिएक्शन क्या बनेगा, एन एच टू किस में चला जाएगा, एन ट्रिपल बॉन्ड और ये सी और इधर C O C H three और ये सी एन। उसके बाद आगे क्या दिया हुआ है, P D C H two palladium charcoal strong reducing agent, strong reducing agent double bond का भी करता है और साइनाइड का भी करता है। मतलब कौन किस किस का रिडक्शन करेगा, इसका भी रिडक्शन करेगा, इसका भी रिडक्शन करेगा। अरे ब्लैक कहां गया, ब्लैक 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 ब्लैक, इसका रिडक्शन करेगा, इसका भी रिडक्शन करेगा और इसका भी रिडक्शन करेगा, सबका रिडक्शन करेगा, सबको लपेटे में लेगा। आइसोसाइनाइड का करेगा, कार्बोनिल कंपाउंड का करेगा और साइनाइड ग्रुप का भी क्या करेगा, रिडक्शन करेगा। और जब इनका रिडक्शन होगा तो देखो यहां क्या बनेगा, यहां तो बनेगा two degree amine N H C H three, कुछ नहीं है, एच एच जोड़ दो, बैलेंस कर दो रिएक्शन को, C O H C H three, इसका C H two N H two में ये वाला आंसर आने वाला है। ऐसा ऑप्शन अगर चेक करोगे तुम, ऐसा ऑप्शन सी एन ओ एच नहीं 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 नहीं, ये देखिए सेकंड ऑप्शन देखें, सेकंड ऑप्शन, चलो कोई नहीं, स्क्रीनशॉट मारे आप, ठीक है। अब देखो इधर, ये देखो टू डिग्री एल्कोहल सेकंड, ठीक है। Next, aniline dissolve in dilute H C L, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। Aniline dissolve in dilute H C L is reacted with sodium nitrite at zero degree Celsius. Aniline dissolved in dilute H C L is treated with sodium nitrite, ठीक है। तो क्वेश्चन को लिखना स्टार्ट करता हूं मैं, आप देखेंगे एनिलीन ये है, किसमें? H C L, साथ में क्या दिया हुआ है? सोडियम नाइट्राइट। कितने डिग्री सेल्सियस पे? जीरो डिग्री सेल्सियस पे। रिएक्शन कौन सी होगी? Di azotization, di azotization reaction होगी। डाइजोनियम क्या बनेगा? सॉल्ट बन जाएगा, और पहला बनेगा ये वाला N two plus C L minus. ठीक है, क्वेश्चन पे वापस आओ। This solution was added drop wise to a solution containing, ये आपके पास सॉल्यूशन हो गया डाइजोनियम सॉल्ट का, ये सॉल्यूशन, और बोल रहा है इस सॉल्यूशन को आपको एक दूसरी टेस्ट ट्यूब है, ठीक है, और उस टेस्ट ट्यूब में क्या भरा हुआ है? Containing equimolar mixture of aniline and phenol in dilute H C L. तो इसमें क्या है? एक तो फिनोल है, एक एनिलीन है, एनिलीन, ठीक है, किसके प्रेजेंस में है? डाइल्यूट H C L में। और ये वाला जो सॉल्यूशन है इसको भी टेस्ट ट्यूब में मैं ले लेता हूं, इसको इसमें डाल रहा है, वो भी ड्रॉप वाइज डाल रहा है। क्वेश्चन ये है, तो हमें पता है कि ये जो सॉल्यूशन है डाइजोनियम सॉल्ट जो है वो फिनोल और एनिलीन के साथ कपलिंग रिएक्शन शो करती है। तो यहां पे पहले तो मैं ये बता दूं कि यहां रिएक्शन जो आएगी ना, ये जब एडेड करोगे तो कौन सी रिएक्शन आएगी? Coupling reaction. कौन सी रिएक्शन आएगी? Coupling reaction. अब जो डाइजोनियम सॉल्ट है वो तो कंफ्यूज है कि मैं किसके साथ रिएक्शन करूं। दो पॉसिबिलिटी है कि फिनोल और एनिलीन। तो डाइजोनियम सॉल्ट फिनोल के साथ जब रिएक्शन करता है ना, तो ये वाली रिएक्शन होती है, ये वाली कब होती है? पी एच क्या होनी चाहिए? हाई। पी एच क्या होनी चाहिए? हाई। मतलब कौन सा मीडियम होना चाहिए? बेसिक मीडियम। तब तो करती है फिनोल के साथ, क्योंकि फिनोल फिनोक्साइड आयन में कन्वर्ट हो जाता है जो कि हाईली रिएक्टिव है। यहां पी एच, और ये वाली रिएक्शन कब होती है? जब पी एच क्या हो? लो। यहां पी एच लो होनी चाहिए, मतलब कौन सा मीडियम होना चाहिए? Acidic medium.
अब ये ड्रॉप वाइज डाल रहे हो तो इसके साथ रिएक्शन करेगा या इसके साथ रिएक्शन करेगा, वो डिसाइड करेगा कि सॉल्यूशन कैसा है। तो डाइल्यूट एच सी एल कैसा है, एसिडिक। तो कपलिंग रिएक्शन फिनोल के साथ नहीं होगी, किसके साथ होगी, एनिलीन के साथ होगी। एसिडिक मीडियम में एनिलीन के साथ होती है, बेसिक मीडियम में फिनोल के साथ होती है। तो यहां कपलिंग रिएक्शन होगी तो ये बनेगा एन डबल बॉन्ड एन और इसकी पैरा पोर्शन पे अटैक हो गया और ये N H two, para amino azobenzene, ये para amino azo benzene yellow dye होती है। कैसी होती है, येलो डाई होती है। सारी कहानी बता दी कैसे रिएक्शन होगी। अब ऑप्शन पे आ जाओ भैया। तो ऑप्शन अगर चेक करें, पहले तो पहले तो स्क्रीनशॉट ले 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 लिया, ठीक है, मिटा दूं। अब ऑप्शन चेक करें तो ऑप्शन चेक करेंगे तो एनिलीन की पोर्शन पे होनी चाहिए, पैरा पोर्शन पे, तो वो ये यहां दिया हुआ है एन एन कपलिंग और second is correct answer. Next, which of the following amine can be prepared by Gabriel phthalimide reaction? Gabriel phthalimide reaction है क्या, पहले तो ये पता होना चाहिए ना। गैब्रियल थैलेमाइड जो रिएक्शन है वो रिएक्शन ये है कि ये अपने पास न्यूक्लियोफाइल होता है, उसमें पोटेशियम थैलेमाइड, इसका नाम है पोटेशियम थैलेमाइड, नाम है पोटेशियम थैलेमाइड। इसकी रिएक्शन करवाते हैं हम एल्किल हैलाइड से, और ये वन डिग्री होना चाहिए क्योंकि रिएक्शन कौन सी होती है, एस एन टू, और ये अटैक करता है, इसको क्या करता है, बाहर करता है। एस एन टू रिएक्शन होनी चाहिए, तब यहां बनता है आपके पास ये वाला पहले C O N R C O N, फिर हम इसका करवा देते हैं के ओ एच के साथ रिएक्शन करवा दो, एन टू एच फोर के साथ रिएक्शन करवा दो, यहां से इसका हाइड्रोलाइसिस होता है, उधर ओ एच ओ एच जुड़ जाता है, बेसिक मीडियम में सॉल्ट फॉर्म में रहेगा, इधर एच एच और क्या बन जाता है, वन डिग्री एमीन। तो यहां पे आपको एस एन टू हो रही है तो हमें पता है कि इस एल्काइल ग्रुप के आगे क्या जुड़ता है, एन एच टू जुड़ता है गैब्रियल थैलेमाइड में। तो ट्राइथाइल एमीन थ्री डिग्री एमीन है, थ्री डिग्री एमीन नहीं बनाई जा सकती गैब्रियल थैलेमाइड से। Gabriel only this is method for, this is method for Preparation of one degree amine, वो भी एरोमेटिक नहीं होनी चाहिए, वन डिग्री एमीन वो भी कैसी होनी चाहिए, एलिफेटिक होनी चाहिए। एलिफेटिक एमीन बनती है, एरोमेटिक नहीं बनेगी। तो ये तो नहीं बनेगा। N butyl amine, N butyl amine ये हो गया, वन डिग्री एमीन है, एस एन टू, यहां एन एच टू की जगह हेलाइड लगाऊं तो एस एन टू हो जाएगी ना, होगी ना, अरे हो जाएगी, इसलिए ये बनाई जा सकती है। नियोपेंटाइल एमीन, अब ये है तो वन डिग्री, ये है तो वन डिग्री, बट अगर मुझे ये एमीन बनानी तो वहां पे एल्किल हेलाइड कौन सा लेना पड़ेगा, ये वाला लेना पड़ेगा। और क्या ये एस एन टू देता है क्या नहीं देता, तो ये नहीं आएगा। Tertiary butyl amine, tertiary butyl amine ये वाला, तो यहां भी यहां हेलाइड लगाऊंगा तो ये भी एस एन टू नहीं देगा, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा second, second is correct answer. Next, अरे मिटन जाते यार, Hinsberg reagent, benzene sulfonyl chloride known as Hinsberg reagent इसको बोलते हैं। तो बेंजीन एस सल्फोनिल ये होना चाहिए, या पैराटोलुइन सल्फोनिल, या फिर आजकल जो है ना एन सी ई आर टी ये लिखती कि आजकल इसको यूज में लेते हैं। और बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड से हिंसबर्ग रिएजेंट से हम one degree, two degree and three degree amine can be distinguish. इसे one degree, two degree, three degree amine को हम क्या कर सकते हैं, डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो हिंसबर्ग रिएजेंट ऑप्शन चेक करें, second, second is correct answer. ठीक है, तो सेकंड इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन देखें, ट्वेंटी वन क्वेश्चन क्या है, the major product of the following reaction is, एक रिएक्शन दी हुई है और इसका मेजर प्रोडक्ट पूछा है। आपको रिएजेंट दिया हुआ है L I L H four, और L I L H four reducing agent है, रिडक्शन करता है, कई कंपाउंडों का करता है, मतलब ऑलमोस्ट ऑक्सीजन कंटेनिंग कंपाउंड को एल्कोहल में कन्वर्ट करता है। तो L I L H four है रिड्यूसिंग एजेंट, तो डेफिनेटली ये यहां पे रिडक्शन करेगा। अब यहां आपको कंपाउंड क्या दिया हुआ है, कंपाउंड दिया हुआ है C H three C H double bond C H C O O और ये सी एच थ्री, ये वाला कंपाउंड आपको यहां पे दिया हुआ है। एस्टर है, एस्टर का रिडक्शन कैसे करेगा, यहां से टूट जाएगा और मैं पहले प्रोडक्ट बना देता हूं। डबल बॉन्ड का L I L H four double bond और ट्रिपल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं करता है। एक कंडीशन में ये डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड का डबल बॉन्ड का रिडक्शन करता है, वो स्पेशल केस है। जब आप इस ये वाला केस लेते हो P H C H double bond C H C O H, तो यहाँ पे इस डबल बॉन्ड का रिडक्शन भी करता है, तो ये स्पेशल है। एरोमेटिक हर एक रिडक्शन एजेंट की कीमो सेलेक्टिविटी स्पेशल है तो उसमें करता है। अदरवाइज डबल बॉन्ड का जनरल कंडीशन में ये डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड का रिडक्शन नहीं करता है। तो यहाँ आंसर जो आने वाला है C H three C H double bond C H और ये C H two O H और इधर से ये C H three O H. Actually में हुआ क्या था, सबसे पहले L I L H four में से H minus आया, उसने अटैक किया, ये यहां से यहां ये घूमा, इसको बाहर किया, पहले ये एल्डिहाइड में कन्वर्ट किया इसको और साइड में C H three O minus. फिर एल्डिहाइड का रिडक्शन हुआ किसमें, एल्कोहल में, ये बन गया, और ये भी किसमें चल जाएगा C H three O H में। तो ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करें कि ऐसा ऑप्शन हमें कहाँ दिया हुआ है, C H three C H double bond C H C H two O H double bond का नहीं करेगा, तो ऐसा ऑप्शन अपन को दिया हुआ है फर्स्ट, तो आंसर जाएगा वो जाएगा first. That's a very simple question, इसमें बहुत कुछ भी नहीं था, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट बात करते हैं, Ethylamine can be obtained from N ethyl phthalimide on treatment with. ये क्वेश्चन है गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस का और वन डिग्री एमीन का हमें प्रिपरेशन करना है। तो क्वेश्चन में कोई बहुत कुछ स्पेशल नहीं है, बट कंडीशन ये है कि आपको इस कंपाउंड की स्ट्रक्चर बनाना आनी चाहिए। एन इथाइल थैलिमाइड, तो थैलिमाइड होता है ये वाला, एन इथाइल बोला तो ये ईटी, ये कंपाउंड हो गया आपका एन इथाइल थैलिमाइड। अब बोल रहा है इससे आपको बनाना है E T N H two, मतलब C two H five N H two आपको बनाना है, ये वाला आपको बनाना है। अब ये कैसे बनाएंगे, सिंपल सा प्रोसेस है, इसका हम हाइड्रोलाइसिस करवाएं तो बहुत सारे कंसेप्ट है अपने पास। इसको मैं बाय हाइड्रोलाइसिस, एक में बाय हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोलाइसिस से बना सकता हूं, या फिर हाइड्रोजिनोलाइसिस, हाइड्रोजिनोलाइसिस लाइसिस, हाइड्रोजिनोलाइसिस, इससे भी मैं बना सकता हूं। तो ये कई मेथड हैं। तो यहाँ पे N H two N H two तो आंसर आने वाला है, इससे नहीं होगा, H केवल एच टू से नहीं होगा, आपको बेसिक मीडियम हाइड्रोलाइसिस चाहिए, बेसिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस चाहिए बाय हाइड्रोलाइसिस, और वो भी कौन सा medium, basic medium, basic medium का हाइड्रोलाइसिस आप करवाओगे तब होगा। तो देखते हैं कैसे होगा, आगे इसको सोल्व करके मैं बता देता हूं क्या प्रोसेस है इसकी। तो कंपाउंड आपको जो दिया हुआ है वो ये वाला दिया हुआ है, C O N E T ये सी ओ। तो आप तो एक बार तो इसकी रिएक्शन मान लो आपने करवाई के ओ एच से, एक्वस के ओ एच से, तो O H minus ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, ये वापस घुमा और इसको बाहर कर देगा। सिंपल भी आप करवा सकते हो, सिंपल आप कैसे करवाओगे वो भी बता दूंगा लास्ट में। तो आपके पास इधर बन जाएगा सी ओ ओ एच और ये C O N minus E T, यहां से H इधर आ जाएगा। डेफिनेटली बेसिक मीडियम दिया हुआ था, एसिड बेस रिएक्शन यहां हो जाएगी, ये बन जाएगा C double bond O O minus और इधर आपके पास सी ओ एन एच और ये ई टी। अब इसका भी हाइड्रोलाइसिस करवा दो एक्वस के ओ एच से, तो यहां से टूट जाएगा, इधर H और इधर ओ एच, तो इधर बन गया E T N H two बन गया, और उधर वापस से एसिड, और एसिड किस फॉर्म में रहेगा, सॉल्ट फॉर्म में रहेगा, क्योंकि बेसिक मीडियम आपने डाला हुआ है। तो एक वे तो है ये, क्लियर, इससे हम करवा सकते हैं, ये मैंने बोला है हम इससे करवा सकते हैं, ये E T N H two S, but ऐसा ऑप्शन हमारे पास ऑप्शन में नहीं है। आप ऑप्शन चेक करोगे तो आपके पास के ओ एच कहीं भी नहीं दिया हुआ, तो इसका मतलब ये तो नहीं होगा। अब आगे रिएक्शन करवाऊं मैं, तो आगे रिएक्शन सेकंड वे है कि इसका मैं हाइड्रोजिनोलाइसिस करवाऊं, और वो हाइड्रोजिनोलाइसिस कैसे करवाऊं, देखो वही सेम क्वेश्चन, सी ओ ये एन ये ई टी ये C O N E T. Hydrogenolysis में ये हाइड्रोजन है N H two N H two, ये अटैक करेगा, ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां, ये वापस घूमे, इसको क्या कर देगा, बाहर कर देगा। तो क्या बना, यही बन गया C, ये C double bond O N H H positive N, ये H H इधर तो ये जुड़ गया, और इधर आपके पास आ गया सी ओ एन माइनस और ये ई टी, ये H यहां सप्लाई हो जाएगी, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, और जैसे ही ये यहां सप्लाई होगी क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C double bond O N H N H two और ये C double bond O N H और ये ई टी। अब ये न्यूक्लियोफाइल बन गया और ये इस पर अटैक करेगा, ये यहां से यहां, ये वापस घुमा और इसको क्या कर देगा, बाहर कर देगा।
नेगेटिव चार्ज आएगा, acyl nucleophilic substitution type reaction, और क्या बना सी ओ ये एन एच। मैकेनिज्म कहीं नहीं मिलेगी, आ, मैं मैकेनिज्म आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं। और ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये एन एच एच और ये पॉजिटिव। इधर आपके पास क्या बना E T N H minus, इस एच को यहां से हटा लेगा तो इधर तो बन जाएगा E T N H two और उधर बन जाएगा आपके पास ये वाली ring side product C O N H C O N H और ये। क्लियर, होपफुली समझ में आ गया होगा, सिंपल सा कंसेप्ट है। तो इससे हम करवा सकते हैं और इथाइल एमीन हम प्राप्त कर सकते हैं जैसे मैंने किया है। डायरेक्ट करोगे तो डायरेक्ट भी कर सकते हो। डायरेक्ट कैसे करना है, H, ये एन एच, ये एन एच, ये H ऐसे जुड़ा हुआ है, इसको बाहर कर दो और ये जुड़ गया। पर डायरेक्ट वे JEE के बच्चे हो, डायरेक्ट वे से बचे और क्वेश्चन को कंसेप्चुअल सॉल्व करें, क्योंकि क्वेश्चन कंसेप्ट बेस ही ज्यादा एग्जाम में आ रहा है। ओके ठीक है, तो आंसर तो पता लग गया होगा, N H two N H two आएगा। हाइड्रोजन बोलते हैं इसलिए बोला हाइड्रोजिनोलाइसिस, मतलब हाइड्रोजन से मैंने बॉन्ड ब्रेक किया इसलिए बोला हाइड्रोजिनोलाइसिस। क्लियर, तो अब हम आंसर टिक करें तो आंसर अपने पास ये N A B H four इसके साथ रिएक्शन करेगा नहीं, ये हाइड्राइड है, एच टू ओ ये भी नहीं होगा, तो आंसर जाएगा first. Next, in the following reaction carbonyl compound plus M E O H H C L acetal rate the reaction is the highest form. इसी पेपर में या कार्बोनिल वाले कंपाउंड वाले में मैंने इस रिएक्शन को पूरा समझाया है। इस रिएक्शन पे ये सेकंड क्वेश्चन है, ऑलरेडी हमने बात की है कि इस रिएक्शन का ये रिएक्शन होती क्या है। तो आप ये देखें कि रिएक्शन है क्या, ये रिएक्शन है कार्बोनिल कंपाउंड कोई भी लिया है उसकी रिएक्शन कराई है M E O H से, एच सी एल और एसिटिल। तो रिएक्शन का कंसेप्ट जैसा मैंने पीछे बताया था कि कोई भी कार्बोनिल कंपाउंड हमने लिया, रिएक्शन हो रही है एसिडिक मीडियम में, तो ये H C L H plus पहले अटैक कर जाएगा क्योंकि यहां पे लोन पेयर है, तो जैसे अटैक करेगा और ये बन गया सी ओ एच और ये ठीक है ये वाला बन गया। उसके बाद एल्कोहल दिया हुआ है आर ओ एच, ये एल्कोहल का लोन पेयर इस पे अटैक करेगा और ये यहां से यहां एसिडिक मीडियम में रिएक्शन होती है, न्यूट्रल मीडियम में नहीं होगी क्योंकि एसिडिक मीडियम में कार्बोनिल कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ती है। मतलब इस कार्बन का इलेक्ट्रोफिलिक नेचर और इस कार्बन का इलेक्ट्रोफिलिक नेचर अगर दोनों में कंपैरिजन करूं तो इसमें से ये ज्यादा रिएक्टिव है। वीक न्यूक्लियोफाइल है तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल होना चाहिए, अगर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल है तो वीक न्यूक्लियोफाइल से काम चल जाएगा। तो आर ओ एच न्यूट्रल है, ये वीक न्यूक्लियोफाइल है, और वीक न्यूक्लियोफाइल है तो हमें यहां स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल चाहिए, और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल किससे जनरेट किया मैंने, H C L से जनरेट किया है। अब ये जो स्टेप है ना, ये होती है स्लो और R D S, rate determining step होती है। तो ये किस पे डिपेंड करती है कि यहां पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए, इलेक्ट्रोफिलिसिटी मैक्सिमम होनी चाहिए, और ये जो ग्रुप है इन ग्रुप का साइज स्मॉल होना चाहिए, स्टेरिक हिंड्रेंस मिनिमम होनी चाहिए, देसी भाषा में बोले तो भीड़ कम से कम होनी चाहिए, और इधर से ये ये भी स्मॉल होना चाहिए जिसे इजी वे में अटैक कर जाए। तो एल्कोहल की रिएक्टिविटी ऑर्डर, एल्कोहल की जो रिएक्टिविटी ऑर्डर आएगी वो तो आएगी वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। ये तो एल्कोहल की रिएक्टिविटी, क्योंकि इधर से इधर न्यूक्लियोफिलिसिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है, one degree alcohol strong nucleophile होता है। और यहां पे यहां पे एल्डिहाइड मोर रिएक्टिव होता है कीटोन से। अब आपको ऑप्शन चेक करना है कि ऑप्शन आपको क्या दिए हुए हैं वो देखें। पहला है acetone as substrate and methanol is stoichiometry amount, methanol दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है, एसीटोन दिया हुआ है, एसीटेल हमें बनाना है। तो मेथेनॉल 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 मेथेनॉल, इसका मतलब एल्कोहल को चेंज नहीं किया। एल्कोहल हर एक केस में क्या दिया हुआ है, C H three O H ही दिया हुआ है, एल्कोहल को चेंज किया ही नहीं। इधर acetone, propanol, acetone and propanol, ठीक है। तो यहां पे एसीटोन से ज्यादा रिएक्टिव प्रोपेनॉल, क्योंकि एसीटोन तो हो गया कीटोन, this is acetone, और प्रोपेनॉल हुआ ये वाला, तो एल्डिहाइड ज्यादा रिएक्टिव है कीटोन से, तो इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन नहीं आएगा, ये वाला नहीं आएगा, सेकंड और फोर्थ में से कोई एक ऑप्शन आएगा। अब ये बोला है कि स्टोइकियोमेट्री अमाउंट या फिर एक्सेस में, तो आप रिएक्शन को आगे प्रोसीड करूं मैं, तो रिएक्शन ये जो बनाना, ये आपके पास बन गया, इधर ये OH हो गया और इधर से O R जुड़ गया, ये एक मोल के साथ, और ये बना हेमी एसिटेल, ये है हेमी एसिटेल। एक मोल से और रिएक्शन होगी H O R और ये एच टू बाहर हो जाता है, दो मोल चाहिए और तब जाके आपके पास ओ आर ओ आर, तब जाके बनता है एसिटेल। तो इसका मतलब एल्कोहल के दो मोल चाहिए, एल्कोहल आपको एक्सेस में चाहिए, स्टोइकियोमेट्री अमाउंट आपने लिया है तो रिएक्शन हेमी एसिटेल में रुक जाएगी, हेमी एसिटेल अनस्टेबल होता है, वापस से एल्डिहाइड या कीटोन फॉर्म में जा सकता है। तो आंसर अगर मैं देखूं तो यहां पे मेथेनॉल इन एक्सेस आंसर जाएगा fourth, fourth is correct answer. That's a very simple question. और बाकी अगर इस क्वेश्चन की रिगार्डिंग पूरी भी मैकेनिज्म आपको चाहिए तो आप CLC यूट्यूब पे जाएं, previous year JEE main carbonyl compound जहां मैंने करवाया है वहां इस रिएक्शन को, वहां भी उस चैप्टर में भी ये क्वेश्चन आया हुआ था, वहां मैंने इसको वेल नोन एक्सप्लेन किया है, तो आप वहां जाके भी हेल्प ले सकते हो। वैसे मैंने यहां भी इसको एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट, The major product of the following reaction, ये सिंपल सी रिएक्शन है, कोई बहुत बड़ी रिएक्शन नहीं है ये, और इसमें सिंपल सा कंसेप्ट है कि आपको इस कंपाउंड की रिएक्शन करवानी है इथाइल फॉर्मेट से। अब क्वेश्चन बच्चों का अटका होगा तो इथाइल फॉर्मेट की स्ट्रक्चर को लेके अटका होगा। फॉर्मेट मतलब एस्टर है, एट का मतलब, इस एट का मतलब एस्टर, फॉर्म का मतलब एक कार्बन का, और इथाइल ऑक्सीजन के आगे वाला ग्रुप। तो यहां पे अगर मैं बात करूं तो H C O और ये O E T, this is ethyl formate, ये इथाइल फॉर्मेट है। अब इसकी रिएक्शन करवानी है तो ये यहां से भी अटैक कर सकता है, यहां से भी अटैक कर सकता है, ऑक्सीजन से भी अटैक कर सकता है, नाइट्रोजन से भी अटैक कर सकता है। अटैक वहां से करेगा जहां से स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल हो, और जो जितना बड़ा है वो उतना ही वीक बेटर न्यूक्लियोफाइल है। बड़ा है तो बेटर है न्यूक्लियोफाइल। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में बेटर न्यूक्लियोफाइल नाइट्रोजन है, तो ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। तो इसका मतलब नाइट्रोजन से अटैक होना है, नाइट्रोजन से अटैक होगा, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, अगली स्टेप में ये घूमेगा और O E T को क्या कर देगा, बाहर कर देगा। तो क्या बना, C H three C H O H C H two C H two, ये N, ये H और ये H और ये पॉजिटिव आ गया, और इधर जुड़ गया C O H। ठीक है, साइड में क्या बना, O minus E T, यहां से क्या उठा लेगा, H हटा लेगा। आंसर क्या आ जाएगा, C H three C H O H C H two C H two N H और ये C O H। ऐसा ऑप्शन चेक कर लें, ऐसा ऑप्शन आपको कहां पे दिया हुआ है, ऐसा ऑप्शन दिया हुआ है सेकंड में, तो आंसर जाएगा second. Simple acyl nucleophilic substitution, पहले nucleophile attack, addition, second step में एलिमिनेशन। एडिशन कैसे, पहले ये एडिशन, ये एडिशन तो ये इधर से इधर गया, फिर सेकंड स्टेप में ये यहां से यहां, इसको बाहर किया, ये elimination. Answer second. All clear, बढ़े आगे चलो। The major product Z obtain in the following reaction. Reactions की सीक्वेंस दी हुई है, ये भी क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, होपफुली सभी बच्चों का सही हुआ भी होगा, कोई खास इसमें है नहीं। सोल्व करें तो आपको दिया हुआ है मेटाब्रोमो एनिलीन एन एच टू और ये बी आर, इसकी रिएक्शन करवानी है N A N O two H C L N A N O two H C L. Temperature आपको मेंशन है two seven three to two seven eight kelvin. ये रिएक्शन है डाई एजोटाइजेशन, रिएक्शन का नाम है डाई एजोटाइजेशन। यहाँ डाई एजोटाइजेशन हो जाएगा, डाइजोनियम सॉल्ट बन जाएगा और आंसर आ जाएगा ये वाला, ठीक है। फिर रिएक्शन करवाई है C U two B R two से, Gattermann reaction, Gattermann reaction, B R supply हो जाएगा और ये बन जाएगा। फिर इसकी रिएक्शन करवाई है, वो करवाई है H N O three H two S O four से, nitration, H N O three plus H two S O four, मतलब आपको दिया यहाँ पे मिक्स्ड एसिड नाइट्रेशन। इलेक्ट्रोफाइल कौन होता है इसमें? इसमें इलेक्ट्रोफाइल होता है एन ओ टू प्लस, बोलते क्या है इसको? नाइट्रोनियम आयन, नाइट्रोनियम आयन इसको हम बोलते हैं। तो एन ओ टू प्लस जाएगा तो बी are ortho para directive होता है क्या? हेलोजन्स are ortho para directive, तो इसका ये पेरा और इसका ऑर्थो, या फिर इधर से इसका पेरा इसका ऑर्थो, बात एक ही है, सब सेम ही है। यहां नहीं जाएगा ऑर्थो पे तो इस जगह एन ओ टू प्लस यहां भेज दो तो भी एक ही बात है, यहां भेज दो तो भी एक ही बात है, ये और ये पोर्शन दोनों सेम ही है, तो एन ओ टू प्लस यहां टेक कर जाएगा और फाइनली जो आंसर आएगा, सिंपल सा क्वेश्चन, बस केवल रिएक्शंस आनी चाहिए थी, एन ओ टू आंसर। ऑप्शन ऐसा हम देखें कि ऐसा ऑप्शन है या नहीं है, तो ऐसा ऑप्शन चेक करें तो ऐसा ऑप्शन आपके पास कहां पे है? ऐसा ऑप्शन आपके पास सेकंड ऑप्शन में है, तो आंसर जाएगा वो जाएगा second. That's a simple simple very simple question. कोई बहुत ज्यादा और क्वेश्चन से कंपैरिजन करें तो उनके कंपैरिजन में क्वेश्चन बहुत ईजी है। चलो ठीक है, next question, consider the following reaction. ये अच्छा क्वेश्चन है। ये बोल रहा है कि P कोई कंपाउंड है, N A N O two H C L zero to five degree Celsius, मतलब ये डाई एजोटाइजेशन हुआ है, ये हुआ है डाई एजोटाइजेशन। बीटा नेप्थेनॉल और N A O H coloured solid बना है, बीटा नेप्थेनॉल और बेसिक मीडियम में रिएक्शन हुई है। चलो ठीक है, मतलब मे बी ये एनिलीन हो सकती है क्योंकि नेप्थेनॉल और कलर्ड सॉलिड मतलब ये डाई जो बनती है ये एनिलीन के साथ बीटा नेप्थेनॉल की कपलिंग रिएक्शन है ये।
कपलिंग रिएक्शन है। पहले क्वेश्चन की भूमिका बनाते हैं, हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे कि क्या है। फिर क्या ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करवाया तो तीन बी आर आए, मतलब ट्राई ब्रोमिनेशन हुआ है, ट्राई ब्रोमिनेशन यहां हुआ, ट्राई ब्रोमिनेशन। अब आपको P क्या हो सकता है? अब मैं पहले बात करूं इस कंपाउंड की, तो ये एनिलीन तो है, ये स्केलेटन तो है, क्योंकि डाइजोनियम सॉल्ट डाइजोटाइजेशन हो जाएगा, कपलिंग रिएक्शन हो जाएगी और इसका ट्राइब्रोमिनेशन भी होता है। बट प्रॉब्लम यह है कि यहां पे छह कार्बन है और यहां पे प्रोडक्ट में सात कार्बन है, तो एक कार्बन एक्स्ट्रा कहां से है? तो ऑप्शन चेक करता हूं कि वन डिग्री एमीन कहां पे है। इसका तो कोई मतलब नहीं है क्योंकि ना तो ये डाइजोटाइजेशन कपलिंग रिएक्शन नहीं देगा, N A N O two H C L के साथ तो रिएक्शन करेगा, नाइट्रोसो कंपाउंड बनाएगा, बट ये कपलिंग रिएक्शन शो नहीं करेगा क्योंकि कपलिंग के लिए पहले डाइजोनियम सॉल्ट का बनना जरूरी है और ये कपलिंग रिएक्शन शो करेगा, तो इसका मतलब नहीं है। अब वन डिग्री एमीन यहां भी है और यहां भी है, बट इसका ट्राइब्रोमिनेशन नहीं होगा, इसकी एक बी आर यहां आ सकता है, एक बी आर यहां आ सकता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव, ये ऑर्थो और ये पैरा, तो इसका ट्राइब्रोमिनेशन नहीं हुआ और हमें करवाना है ट्राइब्रोमिनेशन, तो इसका मतलब ये भी नहीं होगा। इस पे बात करें तो इस पे यहां बी आर आ सकता है, यहां बी आर आ सकता है, इसका भी डाइब्रोमिनेशन होगा, ये भी नहीं हो सकता। इसको देखें तो ये ऑर्थो, ये पेरा, ये ऑर्थो, मतलब इसका ट्राइब्रोमिनेशन हो सकता है। क्या ये कंपाउंड हो सकता है पी? अब क्वेश्चन रिएक्शन से आप चेक कर सकते हो, मैंने ऑप्शन से काट दिया है, तो होपफुली आंसर फोर्थ ही जाएगा। अब हम चेक कर लेते हैं कि फोर्थ से आंसर हमारा आ रहा है या नहीं आ रहा। ठीक है, कैसे अप्रोच किया समझ में आया? आया होगा ना। देखें, मैंने माना इसको एन एच टू और ये सी एच थ्री और रिएक्शन करवाई N A N O two H C L से, डाइएजोटाइजेशन जिसको मैं बोल रहा हूं। तो पहले डाइजोनियम सॉल्ट बन गया N two plus C L minus और ये सी एच थ्री। फिर इसकी रिएक्शन करवाई बीटा नेप्थनोल से, प्लस बीटा नेप्थोल, ये वाला हो गया बीटा नेप्थोल अल्फा और ये beta, basic medium N A O H और फिनोल बेसिक मीडियम में रिएक्शन देता है हाई पी एच, और इसको नाम दिया मैंने कपलिंग रिएक्शन। तो ये इस पोर्शन पे अटैक करेगा, यहां अटैक होगा, तो यहां से आपके पास बना क्या, ये वाला बन गया, ये कलर डाई आ जाएगी, ये O H, ये N, ये डबल बॉन्ड N, ये रिंग और इसकी यहां पे C H three. This is coloured solid.
एजो ग्रुप है इसलिए कलर्ड सॉलिड। इसी की रिएक्शन कराऊं ब्रोमीन वाटर से तो पोलर सॉल्वेंट और एनिलीन का तो ऑलवेज ट्राइब्रोमिनेशन ही होता है, सिंपल एनिलीन का करवाएं तो तो क्या बनेगा आपके पास, ये एन एच टू, ये सी एच थ्री, ये बी आर, ये बी आर और ये बी आर। तो रिएक्शन की कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब आंसर जो जाएगा वो कौन सा जाएगा, third is correct answer. Third मैंने sorry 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 fourth is correct answer. Fourth से की reaction, fourth is correct answer. हो जाता है कभी कभी technical mistake. Okay next, which of the following is not a correct method for the preparation of benzyl amine from cyanobenzene? आपको रिएजेंट दिए हुए हैं और कौन सा करेक्ट मेथड नहीं है किससे बनाने का, आपको इससे यहां जाना है, साइनोबेंजीन से आपको बनाना है बेंजाइल एमीन, ये वाला बनाना है और इसके लिए कौन सा करेक्ट मेथड नहीं है। पहला एक एक रिएक्शन करके देख लेते हैं, H C L H two O और second N A B H four. H C L H two O मतलब एसिडिक हाइड्रोलाइसिस, एसिडिक हाइड्रोलाइसिस। तो C N पे आप डालोगे H C L और H two O, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा बेंजोइक एसिड में। फिर N A B H four, N A B H four C O H का रिडक्शन करता नहीं है तो आगे रिएक्शन नहीं होगी, तो फर्स्ट फर्स्ट में ये प्रोडक्ट नहीं बन रहा। L I L H four और एच थ्री ओ प्लस, तो यहां L I L H four reduction कर देगा, L I L H four और ये एच थ्री ओ, तो यहां बन जाएगा C H two N H two, क्योंकि हमें पता है कि L I L H four cyanide को एमीन में रिड्यूस करता है, तो ये कर देगा, ये कर देगा। एच टू निकिल, तो एच टू निकिल भी कर देगा। सी ट्रिपल बॉन्ड एन है यहाँ पे, सी ट्रिपल बॉन्ड एन, और ये इधर लगी हुई है आपके पास बेंजीन रिंग, और यहां निकिल एच टू, तो भी बन जाएगा आपके पास P H C H two N H two, मतलब इससे भी हो जाएगा। S N C L two और H C L gas, S N C L two और एच सी एल गैस, तो S N C L two और H C L two H C L के साथ रिएक्ट करेगा। पहले बनाएगा S N C L four और टू एच, ये जो H है ये इस रिंग के साइनाइड पे अटैक करेगी, C triple bond N, और यहां से बनाएगा आपके पास ये टू एच, इनका एडिशन हो जाएगा और बन जाएगा imine, benzyl amine, C H double bond N H imine.
फिर इसकी रिएक्शन करवानी है N A B H four से। किससे करवानी है? N A B H four से। तो ये नेम रिएक्शन है इमीन का रिडक्शन, ठीक है, ये इमीन रिडक्शन, और ये इसका रिडक्शन करता है N A B H four C H double bond N H का N A B H four reduction करता है, इमीन रिडक्शन बोलते हैं, C H two N H two में कन्वर्ट करता है। इस पे दो बार क्वेश्चन आ चुका है JEE मेन में, इसलिए ध्यान दे बच्चे कि N A B H four N A B H four cyanide का रिडक्शन नहीं करता है, बट इस कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन का रिडक्शन करता है, और इसका रिडक्शन करेगा तो बन जाएगा C H two N H two. Reaction सारी बता दी है। पूछा क्या था, which of the following is not a correct method for the preparation of benzyl amine, तो फर्स्ट करेक्ट मेथड नहीं है, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा first, first is correct answer. ये मेथड नहीं है, इससे हम साइनोबेंजीन से बेंजाइल एमीन नहीं बना सकते हैं, ठीक है। Next, benzene diazonium chloride on reaction with aniline in presence of dilute hydrochloric acid gives. Benzene diazonium chloride on reaction with aniline, simple reaction है। देखो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड क्या हुआ, ये बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, और इसकी रिएक्शन करवाई है एनिलीन से, acidic medium H C L, aromatic electrophilic substitution reaction है क्या, और इस रिएक्शन का नाम क्या है, जगह जगह डिस्कस कर चुके हैं, कपलिंग रिएक्शन। कपलिंग रिएक्शन इस रिएक्शन का नाम है। इसकी पैरा पोर्शन पे अटैक करेगा, ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां पॉजिटिव आया और ये यहां से यहां क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। इस पे इलेक्ट्रोफाइल जुड़ा है, लास्ट में H plus बाहर हो जाएगा। फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा N double bond N और ये N H two, para amino di azobenzene इसका नाम होगा। नाम क्या होगा, Para amino di azo benzene. Yellow dye होती है, येलो डाई होती है। ऑप्शन चेक है, ऐसा ऑप्शन दिया हुआ है फोर्थ, तो फोर्थ is correct answer, ठीक है, simple. Next, ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन, एडवांस लेवल का क्वेश्चन डाला था। बीच बीच में JEE मेन में कुछ क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन आए हुए हैं, मतलब वेल कंसेप्ट क्लियर हो तभी क्वेश्चन आप कर पाए हो। ये बोला है ए सॉल्यूशन ऑफ एम, मतलब metachloroaniline, metachlorophenol, metachlorobenzoic acid in ethyl acetate was extracted initially with a saturated solution of sodium bicarbonate to give fraction A. The leftover organic phase was extracted with dilute N A O H solution to give fraction B. The final organic layer was labeled as a fraction C. Fraction A, B and C contained respectively. ठीक है, देखिए क्वेश्चन को समझे पहले तो, हो सकता है कई बच्चों को तो क्वेश्चन ही समझ में नहीं आया हो कि इस क्वेश्चन का मीनिंग क्या है, तो पहले क्वेश्चन को तो समझे कि क्या है। आपको एक सॉल्यूशन का मिक्सर दिया हुआ है, मेटाक्लोरोएनिलीन, एक तो दिया हुआ आपको ये वाला मेटाक्लोरोएनिलीन, प्लस दूसरा दिया हुआ है मेटाक्लोरोफिनॉल, और एक दिया हुआ है मेटाक्लोरोबेंजोइक एसिड। समझना, वापस क्वेश्चन पे आओ। A solution of metachloroaniline, metachlorophenol and metachlorobenzoic acid in ethyl acetate was extracted initially with a saturated solution of N A H C O three. ये किसमें है? एसिड इन इथाइल एसीटेट, मतलब ये है इन ये तीनों मिक्सर, ये तीनों कंपाउंड का मिक्सर, ये किसमें है? इथाइल एसीटेट, ये इथाइल एसीटेट में है। पहले सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्ट करवा रहा है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट केवल कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्शन करेगा, यहां से एसिड बेस रिएक्शन होगी, बाकी यहां पे रिएक्शन नहीं होगी। फिनोल सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन नहीं करता, वो भी नहीं करेगा क्योंकि ये यहां से H plus देगा। तो यहां से आपके पास जो फर्स्ट आएगा वो आएगा फ्रैक्शन ए। कौन आ गया इसमें? ये वाला आ गया C L C O N A plus negative. फिर इसमें H plus डाल देंगे तो वापस से बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो गया। और लेफ्ट बिहाइंड organic solution. जो लेफ्ट पे फ्रैक्शन ए बन गया, क्योंकि सोडियम बाइकार्बोनेट केवल कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, बाकी ये दोनों अनरिएक्टिव रहेंगे। तो इसमें इस लेफ्ट बिहाइंड जो ऑर्गेनिक सॉल्यूशन है इसमें कौन बच गया, मेटाक्लोरो एनिलीन प्लस मेटाक्लोरोफिनोल। फिर सेकंड आगे किससे रिएक्शन करवा रहा है, to give fraction B the finally, फिर है the left over organic phase जो पीछे बच गया was extracted with dilute N A O H. किससे, डाइल्यूट N A O H डाला है सेकंड नंबर पे, तो डाइल्यूट N A O H डालें, ये left behind organic solution dilute N A O H. अब कौन रिएक्ट करेगा, फिनोल। N A O H के साथ फिनोल रिएक्ट करता है, तो फ्रैक्शन बी और लास्ट में आ जाएगा फ्रैक्शन सी। जो लास्ट में कौन बचेगा, लेफ्ट बिहाइंड जो बच गया फ्रैक्शन बी में कौन आया, फिनोल O minus N A, और लास्ट में यहां बच गया मेटाक्लोरो एनिलीन। तो हो गया। ए बी सी क्या है वो हमें बताना था, क्वेश्चन में यही हमसे पूछा था। तो A B C fraction respective, तो ए क्या है बेंजोइक एसिड, बी क्या है फिनोल, और थ्री सी क्या है एनिलीन। ऐसा ऑप्शन देखें तो रेस्पेक्टिवली आपको बताना है metachlorobenzoic acid, metachlorobenzoic acid, then phenol, फिर मेटाक्लोरो एनिलीन। आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लें, क्वेश्चन को सोल्व करने का तरीका मैंने जो बताया है आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लें जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं हो आगे सॉल्यूशन में। अब मैं इसको साफ कर रहा हूं और ऑप्शन को चेक करते हैं अपन। मेटाक्लोरो बेंजोइक एसिड पहले यही आया, उसके बाद मेटाक्लोरोफिनोल, मेटाक्लोरो एनिलीन, आंसर जाएगा वो जाएगा फर्स्ट। क्लियर, कोई doubt? Next, consider the following reaction. इस पे विचार करना है, विचार क्या करेंगे, आंसर निकालना है इसका, और विचार करने के लिए थोड़ा ना बैठे अपन, चलो नहीं कर देते हैं, कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। ये डाइजोनियम सॉल्ट है, ये इलेक्ट्रॉन रिच रिंग, ये इलेक्ट्रॉन रिच क्योंकि इसका प्लस are लग रहा है, और ये diazonium salt basic medium coupling reaction होगी। कौन सी रिएक्शन होगी? कपलिंग रिएक्शन। ठीक है, तो करवाते हैं रिएक्शन क्या होगी, डाइजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन करवानी है इससे।
इधर आपके पास क्या दिया हुआ है, S O three minus N A plus. Coupling reaction के लिए डाइजोनियम सॉल्ट पे या तो कुछ नहीं लगा हुआ होना चाहिए या फिर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा होना चाहिए, और ये जो लगा हुआ है सोडियम सल्फाइट, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, और साइड में आपको दिया हुआ है ये वाला, ठीक है। तो ये वही प्रोसेस है, ये यहां से यहां इस पे पॉजिटिव आया, ये इसकी पैरा पोर्शन पे क्या कर जाएगा अटैक, कौन सी बोलिए, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, प्रोडक्ट बनेगा ये वाला S O three minus N A plus N double bond N, ये एन एन डाईमिथाइल, ये वाला वेल नोन कंपाउंड है, अगर आप जानते हो तो इस कंपाउंड का नाम है मिथाइल ऑरेंज, और ये टाइट्रेशन में इंडिकेटर के रूप में काम में आती है। Methyl orange basic medium, basic solution, pink colour appear. Basic solution में अगर इसे डालोगे तो पिंक कलर क्या होगा, एपियर होगा। तो देखते हैं आपसे क्या बोला है, the product X is used as a food grade colourant, नहीं, in protein estimation as an alternative to ninhydrin, in acid based titration as a indicator. Methyl orange आप टाइट्रेशन पढ़ते हो तो उसमें in acid based titration as an indicator, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा third, third is correct answer. बोलो ठीक है, नेक्स्ट स्क्रीनशॉट ले ले, चलो नेक्स्ट देखते हैं। What is the product of the following reaction, sequence दिए हुए हैं तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है इसमें। हेक्स थ्री आयन एल, तो पहले तो आप ये देखें कि hex three yne L, hex का मतलब छह कार्बन हो गए क्या, ये सिक्स कार्बन, समझना मेरी बात को, सिक्स कार्बन हुए। फिर इसमें आपको क्या बोला है, तीन नंबर पे आयन ट्रिपल बॉन्ड, एक नंबर पे एल एल्डिहाइड, तो ये एल्डिहाइड हो गया six carbon, one two three, तीन नंबर पे ये ट्रिपल बॉन्ड। इस कंपाउंड की रिएक्शन करवानी है आपको N A B H four से, तो N A B H four aldehyde का क्या कर देगा, रिडक्शन कर देगा, तो क्या बन जाएगा, कार्बन कार्बन कार्बन, ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, फिर कार्बन और ये C H two O H, ये रिडक्शन हो गया इसका। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है P B R three, P B R three, O H की जगह क्या सप्लाई कर देगा, बी are supply कर देगा, एस एन टू रिएक्शन हो जाएगी और यह बन जाएगा कार्बन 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 और ये C H two B R. Next आपको दिया हुआ है magnesium ether Grignard reagent, formation of Grignard reagent, यहां पे ग्रिग्नार एजेंट बन जाएगा, मैग्नीशियम आ जाएगा बीच में और ये बन जाएगा carbon carbon triple bond carbon और ये C C H two M G B R. फिर इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाई है C O two hydrolysis, C double bond O double bond O और ये हाइड्रोलाइसिस, तो ये नेगेटिव चार्ज है, ये अटैक करेगा, ये यहां से यहां, तो पहले आपके पास क्या बन जाएगा, carbon carbon triple bond carbon, ठीक है, फिर ये C और ये C H two C double bond O O minus M G B R, H plus दिया हुआ है, हाइड्रोलाइसिस H plus यहां सप्लाई हो जाएगा, तो finally carbon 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 triple bond carbon, फिर ये कार्बन सी एच टू और ये C O H carboxylic acid जुड़ जाएगा, ये वाला प्रोडक्ट आपके पास बनेगा। तो one two three four five six seven, एक कार्बन बढ़ा है, सी ओ टू से कार्बन आया तो सेवन कार्बन का प्रोडक्ट आपका होगा। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लें, फिर सोल्व करें, और सेवन कार्बन पे one two three four, four number पे ट्रिपल बॉन्ड शिफ्ट हो गया है। ऑप्शन देखें, सेवन कार्बन अगर हम बात करें, इसका तो मतलब ही नहीं है, इसका मतलब ही नहीं है, ट्रिपल बॉन्ड का ऑप्शन ही एक ही है, third is correct answer. Okay, third आ जाएगा। Next, in the following reaction sequence, इस रिएक्शन सीक्वेंस में the major product B is, आपसे मेजर प्रोडक्ट पूछा है, तो पहले दिया हुआ है पैरामिथाइल एनिलीन, पैरामिथाइल एनिलीन, N H two और ये सी एच थ्री। सबसे पहले ये दिया हुआ है, इसकी रिएक्शन करवाई है एसिटिक एनहाइड्राइड से, C H three C O और ये C O C H three, इसी को लिखा है ए सी टू ओ करके, ये इसका मतलब यही है। यहां से H और ये ये होगा एसाइलेशन। रिएक्शन पीछे भी हमने डिस्कस किया है तो वापस यहां डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। और फाइनली आपके पास बन गया ये वाला N H C O C H three और ये सी एच थ्री, ये वाला बन गया। नेक्स्ट इसकी रिएक्शन करवाई है बी are to और ए सी ओ एच से, तो ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव हो गया, इसका प्लस are लग रहा है। B R two A C O H aromatic electrophilic substitution ortho para directive, para portion already occupy है तो इसकी ऑर्थो पोर्शन पे बी आर आ जाएगा और बन जाएगा N H C O C H three C H three और ये बी आर. ऐसा ऑप्शन चेक करें तो ऐसा ऑप्शन आपको दिया हुआ है फोर्थ में, तो आंसर जाएगा वो जाएगा fourth, fourth is correct. Simple सा क्वेश्चन था। ये क्रोमेटोग्राफी से क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। एक ही क्वेश्चन इन दो सालों में क्रोमेटोग्राफी से आया है। एक chromatography column packed with silica gel as a stationary phase was used to separate a mixture of compound consisting of A benzalide, uh, benzenolide, B aniline and C acetophenone. When the column is eluted with a mixture of solvent hexane ethyl acetate twenty ratio eighty, the sequence of obtained compound is। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और इसका सॉल्यूशन देखना भैया, ये ऐसा क्वेश्चन क्रोमेटोग्राफी आपको समझा के जाएगा और आप इसके कंसेप्ट को समझना। पहले क्वेश्चन को समझें, क्वेश्चन में क्या है। एक chromatography column packed with silica gel as a stationary phase was used to separate a mixture of compound consisting A क्या है, B क्या है, C क्या है। ठीक है, A है, A क्या दिया है, बेंजिनिलाइड A दिया है, B दिया है एनिलीन, ठीक है, और C दिया है एसिटोफिनोन।
पहले मैं इनकी स्ट्रक्चर बता देता हूं। बेंजीन एनहाइड्राइड की स्ट्रक्चर होती है ये वाली, P H C O N H और ये पी एच। एनिलीन की स्ट्रक्चर सबको पता ही है, P H N H two. Acetophenone की भी सभी को पता होगा, P H C O C H three. इनको एक क्रोमेटोग्राफी मतलब जिसमें सिलिका जेल भरा हुआ है, मतलब इसमें भर दिया, यहां पे कोक लगा दिया, तो जो आएगा यहां आपको फिल कर दिया है। इसमें ए, बी और सी, ठीक है, ये भरा हुआ है। अब आगे क्वेश्चन में क्या बोला हुआ वापस से देखें। When the column is eluted with a mixture of solvent, solvent किसका है? हेक्सेन और इथाइल एसीटेट का। इसमें जो सॉल्वेंट भरा हुआ है, इसी में सॉल्वेंट भरा हुआ है, वो है हेक्सेन और इथाइल एसीटेट। ये बीस परसेंट है और ये अस्सी परसेंट है। इथाइल हेक्सेन तो जानते ही हो, हेक्सेन तो हो गया नॉन पोलर, और इथाइल एसीटेट इस कंपाउंड को बोलते हैं, ये हो गया पोलर। तो अब सॉल्वेंट के बारे में आप देखें, पहले पोलर भी है नॉन पोलर भी है। अब हम बोल रहे हैं non polar compound present in less quantity as compare to polar solvent. ये वाला ट्वेंटी परसेंट है, ये एटी परसेंट है, तो मैं बोल दूं non polar compound present as a less quantity compared to compared to polar solvent. इसके कंपैरिजन में उसकी लेस क्वांटिटी है। यहां तक क्लियर? हमें पता है लाइक डिजोल्व लाइक, हमें कंसेप्ट पता है कि लाइक डिजोल्व लाइक मतलब more polar more soluble and elute first. More polar more soluble and elute first. First पहले बाहर आएगा क्योंकि मोर पोलर ज्यादा सोल्यूबल है और सोल्यूबल है तो पहले बाहर आएगा। अब तीन कंपाउंड है ये वाले, इनकी पोलरिटी ऑर्डर देखें, मोस्ट पोलर कौन है? पोलरिटी सबसे ज्यादा सी, फिर है ए और फिर है बी। बी सबसे लेस पोलर है। मोस्ट पोलर कौन है? सी, फिर बी, ए, और सबसे लीस्ट पोलर कौन है? बी। तो जो पोलरिटी ऑर्डर है, more polar more solvent more soluble, more polar more soluble and elute first. तो इसका मतलब यहां से जो सबसे ज्यादा पोलर कौन है? सी, इसमें कौन आएगा? सी, सबसे पहले सी आया। अब फिर सेकंड, और अब इसमें मिक्सर बच गया किसका? ए और बी का। अब सेकंड नंबर पे कौन आएगा? सेकंड नंबर पे कौन आएगा? ए, इसमें ए। अब लास्ट में कौन आएगा? लास्ट में कौन आएगा? बी। तो इनका क्वेश्चन में हमें क्या पूछा हुआ है, स्क्रीनशॉट ले ले। क्वेश्चन को मैंने कंसेप्चुअल एक्सप्लेन कर दिया है, आप स्क्रीनशॉट ले लें इस क्वेश्चन का, और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन में हमें क्या बोला हुआ है, क्वेश्चन में हमें बोला हुआ है, तो हमारे पास ऑर्डर आ गया सी ए बी का। अब मैं इसको मिटा रहा हूं। हमें यही बोला हुआ था कि when the column is eluted with a mixture of solvent hexane, the sequence of obtained compound is, तो पहले सी आया, फिर बी आया, फिर ए आया, सॉरी फिर सी ए आया और उसके बाद बी आया, सी ए बी, आंसर जाएगा सेकंड। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, ये एनसीईआरटी का मेथड है। Kjeldahl's method can not be used to estimate nitrogen for which of the following compounds. किसके लिए यूज में नहीं लेते हैं? केजाल्स मेथड्स में होता क्या है पहले तो मैं बता दूं। नाइट्रोजन का ये टेस्ट है, ठीक है। N containing compound, nitrogen containing compound, इसको हम concentrate H two S O four के साथ हीट करते हैं। नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड को concentrate H two S O four के साथ हीट करते हैं, अमोनियम सल्फेट बनता है। फिर N A O H के साथ रिएक्शन करते हैं तो एन एच थ्री गैस बाहर आती है। एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास में आपको ये मेथड मिल जाएगा, जहां ऑर्गेनिक कंपाउंड के सेपरेशन मेथड दिए हुए हैं। इलेवेंथ क्लास सेकंड एनसीईआरटी, वहां पे आपको ये मेथड मिल जाएगा, केजाल्स मेथड। तो ये इससे रिलेटेड ये कंसेप्ट मैंने बोला कि ये है, बट केजाल्स मेथड कंपाउंड कौन से नहीं देते? Nitro azo, nitro azo group and and nitrogen present in ring, nitrogen present in ring These type compound negative for Cajal's method. ये केजाल्स मेथड के लिए क्या हो जाएंगे, नेगेटिव हो जाएंगे। तो देख लो, ये तो देगा, ये भी देगा, साइनाइड भी देगा, नाइट्रोजन नाइट्रोजन, ये देखो नाइट्रो, नाइट्रो मतलब एन ओ टू, तो आंसर जाएगा वो थर्ड। हमें ये पूछा है कि नहीं किया जा सकता, तो आंसर जाएगा थर्ड। तो ये क्वेश्चंस थे carboxylic acid N containing compound से रिलेटेड, बहुत ही शानदार क्वेश्चन थे, कई क्वेश्चन तो बहुत ही अच्छे हैं। आप पेपर को देखें, सोल्व करें, फिर भी कहीं प्रॉब्लम आए किसी क्वेश्चन में आपको लगे कंसेप्ट अधूरा है तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं जो भी आपको वहां प्रॉब्लम लगे। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपके लिए लेके आऊंगा रिमेनिंग पार्ट जो biomolecule, polymer, chemistry in everyday life, वहां से भी बहुत बल्क में क्वेश्चन और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आए हैं। उन सभी क्वेश्चन को हम बहुत ही अच्छे तरीके से सोल्व करेंगे। और तब तक के लिए जय C L C.